दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों GS दृष्टि सामान्य विज्ञान के अंतर्गत आज की वीडियो में प्रस्तुत है सभी परीक्षाओं के सामान्य अध्ययन के लिए उपयोगी रसायन विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग एक, जिसमें आज की वीडियो में हम परमाणु, परमाणु संरचना, परमाणु के अस्थायी व अस्थायी मूलकण, समस्थानिक और समभारिक तथा अल्फा, बीटा और गामा किरणों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो GS दृष्टि रसायन विज्ञान का भाग एक। दोस्तों सबसे पहले हम परमाणु संरचना के बारे में जान लेते हैं कि परमाणु संरचना किस तरह की होती है। दोस्तों ये जो चित्र आप देख रहे हैं ये परमाणु के बारे में ये दर्शाया गया है कि परमाणु की संरचना इसी प्रकार होती है। परमाणु या एटम किसे कहते हैं इसकी परिभाषा जान लेते हैं। दोस्तों किसी तत्व के सूक्ष्मतम कण जो रासायनिक अभिक्रियाओं में बिना अपघटित हुए भाग लेते हैं उसे परमाणु कहते हैं, और इनका जो आकार होता है वो बहुत अधिक छोटा होता है और सबसे छोटा हाइड्रोजन परमाणु होता है जिसकी त्रिज्या दशमलव दो आठ एंगस्ट्राम होती है, और एंगस्ट्राम आप जानते हैं जो है लंबाई का बहुत ही छोटा मात्रक होता है। अन्य परमाणुओं की त्रिज्या दशमलव सात एंगस्ट्राम से दो दशमलव पाँच एंगस्ट्राम तक होती है, लेकिन सबसे छोटा जो परमाणु है वो हाइड्रोजन परमाणु होता है। भार, तो परमाणु का भार कितना होता है? देखिए सबसे हल्का हाइड्रोजन का परमाणु भार होता है जो कि एक दशमलव शून्य शून्य आठ ए एम यू होता है। ये ए एम यू क्या है दोस्तों? इसको एटॉमिक मास यूनिट कहते हैं। इसमें परमाणु में सबसे हल्का हाइड्रोजन परमाणु होता है जो एक दशमलव शून्य शून्य आठ एटॉमिक मास यूनिट के बराबर इसका द्रव्यमान होता है, जबकि अन्य परमाणुओं का द्रव्यमान दो से दो सौ साठ ए एम यू तक होता है। हाइड्रोजन जिसको वन एच वन से प्रदर्शित किया जाता है, जिसमें नीचे का वन जो है इसका परमाणु क्रमांक और ऊपर का परमाणु द्रव्यमान होता है, तो इसको हाइड्रोजन को वन एच वन से प्रदर्शित किया जाता है। दोस्तों इसकी खोज हेनरी कैवेंडिश ने सत्रह सौ छाछठ में की थी, यानी हाइड्रोजन की खोज हेनरी कैवेंडिश नामक रसायन शास्त्री ने सत्रह सौ छाछठ में की थी और इसका नामकरण लैवाशिये द्वारा किया गया था। परमाणु की संरचना जान लेते हैं दोस्तों। परमाणु की संरचना किस प्रकार है? दोस्तों परमाणु जो है अस्थाई और अस्थाई मूल कणों से मिलकर बना होता है। अस्थाई मूल कणों में तीन मूल कण हैं, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। और अस्थाई मूल कणों में देखिए पॉजिट्रॉन, एंटी न्यूट्रिनो, मेसान और न्यूट्रिनो होते हैं।
अब आइए देखते हैं दोस्तों इलेक्ट्रॉन के बारे में कि इलेक्ट्रॉन क्या होता है, इसकी संरचना किस प्रकार होती है। दोस्तों इलेक्ट्रॉन जो है वो परमाणु नाभिक के चारों ओर कक्षाओं में चक्कर लगाते हैं। इस चित्र में आप देख भी सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन जो है ये परमाणु के केंद्र में जो हमारा प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होता है उनका चक्कर लगाते हैं। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? दोस्तों इलेक्ट्रॉन की खोज एक वैज्ञानिक रहे जे जे थॉम्सन, इन्होंने अठारह सौ संतानवे में इलेक्ट्रॉन की खोज की थी। और दोस्तों इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान परमाणु के द्रव्यमान का लगभग एक बटे अठारह सौ सैंतीसवां भाग होता है। और इसकी विशेषता ये है कि इलेक्ट्रॉन जो है ये ऋण आवेशित कण यानी निगेटिव चार्ज पार्टिकल होते हैं। इलेक्ट्रॉन पर माइनस एक दशमलव छः into ten to the power minus nineteen coulomb का आवेश होता है, यानी इलेक्ट्रॉन जो है ऋणावेशित कण है, इस पर ऋणावेश होता है। और इसका द्रव्यमान, इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान nine point one one into ten to the power minus thirty one kilogram होता है, जो अत्यंत ही सूक्ष्म है। इलेक्ट्रॉन के बाद आइए प्रोटॉन के बारे में जानते हैं। तो जो हमारा परमाणु है उसके नाभिक में प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन मूलकण होते हैं, जिनके चारों तरफ इलेक्ट्रॉन कक्षाओं में चक्कर लगाते हैं। प्रोटॉन की खोज किसने की थी? तो दोस्तों प्रोटॉन की खोज ई गोल्डस्टीन और अर्नेस्ट रदरफोर्ड नामक वैज्ञानिक ने 1920 में की थी। कुछ किताबों में प्रोटॉन के खोजकर्ता को गोल्डस्टीन माना गया है, लेकिन स्पष्ट जानकारी प्रोटॉन के बारे में रदरफोर्ड ने दी थी। दोस्तों रदरफोर्ड द्वारा बताया गया कि प्रोटॉन का द्रव्यमान हाइड्रोजन परमाणु के द्रव्यमान के बराबर होता है और इसकी विशेषता ये है कि हाइड्रोजन परमाणु के बराबर द्रव्यमान वाला जो प्रोटॉन है वो एक धनावेशित कण यानी पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल्स होता है। प्रोटॉन पर plus one point six into ten to the power minus nineteen coulomb का आवेश होता है और इसका द्रव्यमान one point six seven into ten to the power minus twenty seven kilogram होता है। इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन के बाद आइए देखते हैं न्यूट्रॉन। तो न्यूट्रॉन भी परमाणु के नाभिक में उपस्थित मूलकण होता है। इसकी खोज यानी दोस्तों न्यूट्रॉन की खोज जेम्स चैडविक ने 1932 में की थी। और प्रोटॉन और न्यूट्रॉन आप जानते हैं कि ये परमाणु के नाभिक में उपस्थित होते हैं। इन दोनों को न्यूक्लियॉन की संज्ञा दी जाती है। प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन को मिलाकर न्यूक्लियॉन कहा जाता है। दोस्तों न्यूट्रॉन विद्युत उदासीन यानी न्यूट्रल पार्टिकल्स होते हैं और इनका द्रव्यमान भी हाइड्रोजन परमाणु के द्रव्यमान या प्रोटॉन के द्रव्यमान के बराबर होता है 1.67 point six seven into ten to the power minus twenty seven kilogram. ये न्यूट्रॉन का द्रव्यमान होता है।
अब आइए परमाणु संरचना देख लेते हैं। दोस्तों, परमाणु संरचना में एक नाभिक होता है जो केंद्र में स्थित होता है। नाभिक के अंदर दोस्तों न्यूक्लियॉन होते हैं। न्यूक्लियॉन में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन और परमाणु कक्षाओं में इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं। जो नाभिक है इसको न्यूक्लियस या नाभिक कहा जाता है। तो ये किसी भी परमाणु की ये संरचना होती है। आइए जान लेते हैं दोस्तों परमाणु क्रमांक या एटॉमिक नंबर किसे कहा जाता है। दोस्तों परमाणु क्रमांक का प्रतीक जेड होता है और परमाणु क्रमांक नाभिक में उपस्थित प्रोटॉनों की संख्या होती है। तो परमाणु क्रमांक का मतलब ये है किसी परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉनों की संख्या को उसका परमाणु क्रमांक कहते हैं। और इसकी विशेषता ये है कि प्रत्येक तत्व का परमाणु क्रमांक स्थिर और निश्चित होता है। भिन्न भिन्न तत्वों के परमाणु क्रमांक अलग-अलग होते हैं। देखिए, जैसे हाइड्रोजन तत्व का परमाणु क्रमांक एक होता है। अब आइए द्रव्यमान संख्या यानी मास नंबर के बारे में जानते हैं कि ये क्या है। दोस्तों, द्रव्यमान संख्या या परमाणु द्रव्यमान को ए से प्रदर्शित किया जाता है और द्रव्यमान संख्या जो होती है दोस्तों, नाभिक में प्रोटॉनों की संख्या यानी जेड और नाभिक में न्यूट्रॉनों की संख्या के योगफल के बराबर होता है। किसी भी परमाणु के नाभिक में जितने प्रोटॉन होते हैं और जितने न्यूट्रॉन होते हैं उनका जोड़ द्रव्यमान संख्या या मास नंबर कहलाता है। और दोस्तों, किसी तत्व के भिन्न भिन्न परमाणुओं की द्रव्यमान संख्या अलग-अलग होना संभव होता है और द्रव्यमान संख्या को परमाणु भार या एटॉमिक मास कहा जाता है। अब आइए देखते हैं दोस्तों एक महत्वपूर्ण धारणा सम इलेक्ट्रॉनिक के बारे में। दोस्तों, सम इलेक्ट्रॉनिक ऐसे आयन और परमाणु जिनके मध्य इलेक्ट्रॉनों की संख्या बराबर होती है उनको आइसो इलेक्ट्रॉनिक या सम इलेक्ट्रॉनिक तत्व कहा जाता है। और इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जिनका एक समान होता है, जैसे sodium ion, magnesium ion, fluorine ion, oxygen ऋणायन और दोस्तों नियान, इसमें प्रत्येक में 10 इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसलिए इन तत्वों को सम इलेक्ट्रॉनिक कहा जाता है। समस्थानिक या आइसोटोप्स किसे कहा जाता है? दोस्तों, समान परमाणु क्रमांक लेकिन भिन्न परमाणु द्रव्यमान या द्रव्यमान संख्या वाले परमाणुओं को आइसोटोप्स या समस्थानिक कहा जाता है। और ऐसा इसलिए है क्योंकि किसी तत्व के समस्थानिकों में प्रोटॉनों की संख्या समान लेकिन न्यूट्रॉनों की संख्या भिन्न भिन्न होती है, इसलिए ये तत्व समस्थानिक कहे जाते हैं। समस्थानिक तत्वों के कुछ उदाहरण देख लेते हैं। देखिए, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का उदाहरण हम देखते हैं। हाइड्रोजन वन एच वन, इसको प्रोटियम कहा जाता है और इसी प्रकार ऑक्सीजन आठ ओ सोलह जो है ये समस्थानिक का उदाहरण है। हाइड्रोजन का एक रूप वन एच टू है जिसको ड्यूट्रियम कहा जाता है और ऑक्सीजन का देखिए एक जो रूप है एट ओ सत्रह होता है और हाइड्रोजन का एक रूप है दोस्तों टाइट्रियम वन एच थ्री यानी परमाणु क्रमांक एक हाइड्रोजन का है, लेकिन उसमें तीन जो है प्रोटॉन और न्यूट्रॉनों की संख्या होती है, परमाणु भार उसका तीन होता है, इसको टाई ट्राइट्रियम कहा जाता है। और इसी प्रकार ऑक्सीजन का एक रूप है ऑक्सीजन ओ एट अट्ठारह। तो ये समस्थानिकों के आपके उदाहरण हैं। अब आइए समभारिक के बारे में जानते हैं कि समभारिक या आइसोबार किसे कहा जाता है। दोस्तों देखिए, समभारिक है समान परमाणु द्रव्यमान लेकिन भिन्न परमाणु क्रमांक वाले परमाणुओं को समभारिक या आइसोबार्स कहा जाता है। और समभारिकों के नाभिकों में प्रोटॉनों और न्यूट्रॉनों की संख्या का योग समान होता है, लेकिन प्रोटॉनों की संख्या अलग-अलग होती है। जैसे वन एच थ्री और टू एच थ्री, इसमें क्या है, इसके नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉनों की संख्या का योग समान है, लेकिन प्रोटॉनों की संख्या अलग-अलग है। प्रोटॉनों की संख्या अलग है, इसलिए दोस्तों इसको समभारिक कहते हैं, क्योंकि दोनों का परमाणु द्रव्यमान एक समान है। समन्यूट्रॉनिक किसे कहते हैं दोस्तों? ऐसे तत्व जिनके परमाणु, ऐसे तत्वों के वो परमाणु जिनमें न्यूट्रॉनों की संख्या समान होती है, जैसे चौदह एस आई तीस, पंद्रह पी इकतीस, सोलह एस बत्तीस, इसके अलावा एन एच थ्री और टू एच ई फोर, यहाँ पर देखिए सिक्स सी तेरह और सेवन एन चौदह, इसमें क्या है, न्यूट्रॉनों की संख्या समान है, इसलिए इनको समन्यूट्रॉनिक या आइसोटोन्स कहा जाता है। अब आइए जानते हैं दोस्तों रेडियो एक्टिविटी या रेडियो एक्टिवता के बारे में, रेडियो सक्रियता। दोस्तों अल्फा, बीटा और गामा किरणें रेडियो सक्रिय किरणें कहलाती हैं। और देखिए रेडियो एक्टिवता की परिभाषा आप इस प्रकार दे सकते हैं कि यूरेनियम, थोरियम और रेडियम आदि पदार्थों द्वारा अपने आप निकलने वाली किरणें इनके अंदर स्वतः भेदी किरणें उत्सर्जित करने का गुण होता है, जिसको कि रेडियो सक्रियता कहा जाता है। दोस्तों रेडियो एक्टिव विघटन क्या है? तो नाभिकीय प्रक्रिया होती है, न कि रासायनिक अभिक्रिया, और इसमें जो है अल्फा, बीटा और गामा किरणें उत्सर्जित होती हैं। रेडियो एक्टिव तत्व कौन से हैं? तो देखिए भारी नाभिक यानी परमाणु क्रमांक तिरासी से आगे में पाए जाने वाले तत्वों को इसमें रेडियो एक्टिवता का गुण पाया जाता है। और सबसे पहले एक वैज्ञानिक रहे हेनरी बेकुरल, इन्होंने यूरेनियम में रेडियो एक्टिवता की खोज की थी। इसके अलावा मैरी क्यूरी द्वारा थोरियम में रेडियो एक्टिवता की खोज की गई। मैरी क्यूरी और उनके पति पियरे क्यूरी द्वारा रेडियो एक्टिव तत्व पोलोनियम की खोज और मैरी क्यूरी द्वारा 1902 में यूरेनियम अयस्क पिच ब्लेंड, जिसका कि फार्मूला है यू थ्री ओ एट, यहाँ से यूरेनियम के 30 लाख गुना अधिक रेडियो एक्टिव तत्व रेडियम की खोज की गई थी। और वर्तमान शताब्दी में खोजे गए नवीन रेडियो एक्टिव तत्वों में रेडान, प्रोएक्टिनम, एक्टिनियम और फ्रांसियम हैं। ये सभी रेडियो एक्टिव तत्व हैं। किरणों के बारे में तो दोस्तों अल्फा, बीटा और गामा किरणें होती हैं जो कि रेडियो एक्टिव तत्व जो है स्वतः उत्सर्जित करते रहते हैं। देखिए, सबसे पहले हम अल्फा किरणों के बारे में जानेंगे कि ये अल्फा किरणें जो हैं उनकी विशेषता क्या होती है। दोस्तों, अल्फा किरणें धनावेशित कण होते हैं और इनको अल्फा से संबोधित किया जाता है। इस पर दो यूनिट पॉजिटिव चार्ज यानी धनात्मक किरणें होती हैं और इनका द्रव्यमान चार ए एम यू यानी चार एटमिक मास यूनिट के बराबर होता है। इसको टू एच ई फोर यानी हीलियम या टू अल्फा फोर के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है और अल्फा किरणों का वेग प्रकाश किरणों के एक बटे दस भाग होता है। दोस्तों, अल्फा किरणें फोटोग्राफिक प्लेट को प्रभावित करती हैं और ये उसको काला कर देती हैं। इसके अलावा विद्युत और चुंबकीय क्षेत्रों का प्रभाव, विद्युत क्षेत्र में ये ऋणावेशित प्लेट की ओर विक्षेपण यानी मुड़ जाती है और अल्फा किरणों में चुंबकीय क्षेत्र में भी विक्षेपण होता है। अल्फा किरणों में आयनीकरण या आयनाइजिंग पावर होता है, बीटा किरणों से सौ गुना और गामा किरणों से दस हजार गुना आयनीकरण की क्षमता अल्फा किरणों में होती है। इसके अलावा इसकी भेदन क्षमता दशमलव शून्य शून्य दो सेंटीमीटर मोटी एल्यूमिनियम की चादर का भेदन यानी अल्फा किरणों की भेदन क्षमता अत्यंत कम होती है। अब आइए बीटा किरणों के बारे में महत्वपूर्ण जो तथ्य हैं उनको जान लेते हैं। देखिए, बीटा किरणें ऋणावेशित किरणें कणें होती हैं और एक इकाई ऋणावेश होता है। इनका द्रव्यमान दशमलव शून्य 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 पाँच चार आठ छः ए एम यू होता है। इसको वन बी जीरो या वन ई जीरो से प्रदर्शित किया जाता है। इसका वेग यानी बीटा किरणों का वेग प्रकाश के वेग के बराबर होता है। और दोस्तों, बीटा किरणें जो हैं ये फोटोग्राफिक प्लेट पर अल्फा किरणों की अपेक्षा प्लेट को कम काला करती हैं। और विद्युत और चुंबकीय क्षेत्रों में जो प्रभाव है, विद्युत क्षेत्र में ये धनावेशित प्लेट की ओर मुड़ती है और चुंबकीय क्षेत्र में भी बीटा किरणों में विक्षेपण होता है। इसके अलावा अल्फा किरणों से सौ गुना अधिक आयनीकरण की क्षमता बीटा किरणों में होती है और भेदन क्षमता इसकी अल्फा किरणों से अधिक होती है और ये दशमलव शून्य दो सेंटीमीटर मोटी एल्यूमिनियम की चादर का भेदन कर सकती है।
अब आइए तीसरे महत्वपूर्ण किरण गामा किरण के बारे में जानते हैं। दोस्तों गामा किरण ये विद्युत उदासीन होती है और इसका तरंग दैर्ध्य लगभग एक एंगस्ट्राम के बराबर होता है। गामा किरणों का वेग लगभग प्रकाश के वेग के बराबर है और ये दोस्तों फोटोग्राफिक प्लेट को अल्फा और बीटा किरणों की अपेक्षा प्लेट को सबसे कम काला करती है। इसके अलावा गामा किरण विद्युत और चुंबकीय क्षेत्रों का कोई प्रभाव नहीं इस पर पड़ता है, क्योंकि ये उदासीन किरणें होती हैं। और लेकिन आयनीकरण की क्षमता जो है दोस्तों ये अल्फा किरणों से एक बटे दस हज़ार गुना अधिक और बीटा किरणों से एक बटे सौ, यानी इसकी आयनीकरण की क्षमता अत्यंत कम होती है, जबकि अल गामा किरणों की भेदन क्षमता सर्वाधिक होती है और ये 100 सेंटीमीटर मोटी एल्यूमिनियम की चादर का भी भेदन कर देती हैं। तो ये था अल्फा, बीटा और गामा किरणों के प्रमुख गुण। अब आइए कुछ परीक्षाओं की दृष्टि से महत्वपूर्ण प्रश्नों को देख लेते हैं। Helium two H E four, helium को टू एच ई फोर से संबोधित किया जाता है। अल्फा किरणें जो हैं वो हीलियम कही जाती हैं। हीलियम के नाभिक में कितने होते हैं प्रोटॉन और न्यूट्रॉन? तो दोस्तों हीलियम के नाभिक में दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन होते हैं। अगला प्रश्न है, परमाणु में कक्षों को भरने का क्रम नियंत्रित होता है किसके द्वारा? तो ये आफबाउ सिद्धांत द्वारा। और रेडियो एक्टिविटी मापी जाती है ये गाइगर काउंटर से। और रेडियो एक्टिविटी के आविष्कारक कौन हैं? तो ये हैं दोस्तों Antoine Henri Becquerel. Henri Becquerel अठारह सौ छियानवे में इन्होंने एक्स किरणों या रेडियो एक्टिवता की खोज की थी। तो ये था दोस्तों आज का वीडियो GS दृष्टि सामान्य विज्ञान के अंतर्गत महत्वपूर्ण रसायन विज्ञान के प्रश्नों का संकलन, जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों GS दृष्टि सामान्य विज्ञान के अंतर्गत आज की वीडियो में प्रस्तुत है सभी परीक्षाओं के लिए उपयोगी रसायन विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग दो, जिसमें आज की वीडियो में आप रासायनिक एवं भौतिक परिवर्तन, विलयन, अकार्बनिक रसायन, धातुएं, खनिज एवं अयस्क तथा प्रमुख मिश्र धातुओं से संबंधित प्रश्नों को देखेंगे, जो आपके आगामी परीक्षाओं के सामान्य अध्ययन के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो GS दृष्टि रसायन विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग दो।
आइए सबसे पहले रासायनिक और भौतिक परिवर्तन के बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले जानते हैं दोस्तों भौतिक परिवर्तन या फिजिकल चेंज क्या है। देखिए दोस्तों, भौतिक परिवर्तन की परिभाषा ये है कि ऐसे परिवर्तन जिसमें कोई नया पदार्थ नहीं बनता है और ये रिवर्सिबल होते हैं, यानी इसमें उत्क्रमण संभव है। और इसका उदाहरण ये है कि बर्फ़ को गर्म किया जाना और जल को गर्म किया जाना। दोस्तों, भौतिक परिवर्तन की महत्वपूर्ण विशेषता ये है कि अस्थायी परिवर्तन में पदार्थ जो है ये परिवर्तित नहीं होता है। रासायनिक परिवर्तन या केमिकल चेंज के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों, रासायनिक परिवर्तन ऐसे परिवर्तन होते हैं जिसमें कोई नया पदार्थ बनता है, पदार्थ का द्रव्यमान में परिवर्तन हो जाता है और ये इर्रिवर्सिबल होते हैं, यानी अनुत्क्रमणीय होते हैं। दोस्तों, जो केमिकल चेंज होते हैं इनमें अस्थायी परिवर्तन होता है। इसका उदाहरण देखिए, कागज़ का जलना, लोहे में जंग लगना, दूध से दही जमना और भोजन का पकना। देखिए, जो भौतिक परिवर्तन होते हैं, जैसे कागज़ को फाड़ दिया जाए तो भौतिक परिवर्तन इसके केवल रूप में परिवर्तन हो गया, लेकिन जो रासायनिक परिवर्तन है, कागज़ को जला दिया जाए तो इर्रिवर्सिबल होता है, फिर से हम पुनः कागज़ को उससे प्राप्त नहीं कर सकते हैं। अब आइए विलयन के बारे में देखते हैं। विलयन या सॉल्यूशन क्या होता है दोस्तों, और इसके बारे में हम महत्वपूर्ण ढंग से देखेंगे कि क्या है। देखिए, विलयन क्या है तो दोस्तों, विलयन दो या दो से अधिक पदार्थों का समांगी मिश्रण यानी होमोजेनियस मिक्सचर जो होता है उसे विलयन कहते हैं। और विलायक क्या है? देखिए, विलायक या सॉल्वेंट वो होता है विलयन के जिस घटक की मूल भौतिक अवस्था विलयन जैसी होती है उसे विलायक कहते हैं। और विलेय क्या है दोस्तों? विलयन में विलेय पदार्थ को विलेय कहते हैं, यानी अगर जो हम पानी में चीनी घोलते हैं तो चीनी उसमें घुल जाती है, उसको सॉल्यूट यानी विलेय कहते हैं। देखिए दोस्तों, विलेयता क्या होती है इसको जानना बहुत जरूरी है। विलेयता, जब किसी पदार्थ की वह मात्रा जो निश्चित तापमान पर 100 ग्राम विलायक को संतृप्त यानी सैचुरेट करने के लिए आवश्यक हो उसे दोस्तों विलेयता कहते हैं। और विलेयता विलयन के ताप, विलेय और विलायक की प्रकृति और विलेय के कणों के आकार पर निर्भर करता है। इस विलेयता के आधार पर दोस्तों विलयन के कुछ प्रकार देखे गए हैं। संतृप्त विलयन या सैचुरेटेड विलयन क्या होता है? ऐसी अवस्था जब विलयन में विलेय घुलना बंद हो जाता है तो उसे संतृप्त अवस्था कहते हैं। असंतृप्त अवस्था दोस्तों विलयन में विलेय की और अधिक मात्रा घोला जा सके वो असंतृप्त विलयन कहलाता है। अतिसंतृप्त विलयन ये है ओवर सैचुरेटेड सॉल्यूशन की ऐसा विलयन जिसमें विलेय पदार्थ की मात्रा अधिक और संतृप्त विलयन की मात्रा कम होती है, इसको असंतृप्त विलयन कहते हैं।
तनु विलयन या डाइल्यूट सोल्यूशन क्या है? तो विलयन में विलेय की मात्रा कम हो उसे तनु विलयन कहते हैं, और सांद्र विलयन या कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन वो है जब विलयन में विलेय की मात्रा अधिक होती है उसको सांद्र विलयन कहते हैं। विलयन में दोस्तों कुछ महत्वपूर्ण जो गुण होते हैं, देखिए विलयन, विलायक और विलेय से संबंधित इसमें एक महत्वपूर्ण प्रक्रिया होती है परासरण, जिसको कि ऑस्मोसिस कहते हैं। तो दोस्तों परासरण के बारे में समझने का प्रयास करते हैं कि परासरण क्या होता है। देखिए यहाँ पर हम परासरण को समझेंगे। अर्धपारगम्य झिल्ली या सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन जो होता है दोस्तों, अर्धपारगम्य झिल्ली ऐसी झिल्लियाँ जो केवल विलायक के अणुओं को अपने में से होकर आर पार जाने देती हैं, लेकिन विलेय के अणुओं को नहीं, उनको अर्धपारगम्य झिल्ली कहते हैं। और इसकी परिभाषा ये है कि विलायक के अणुओं का अर्धपारगम्य झिल्ली से होकर शुद्ध विलायक से विलयन की ओर या तनु विलयन से सांद्र विलयन की ओर स्वतः प्रवाह जो होता है उसको दोस्तों परासरण कहते हैं। परीक्षाओं की दृष्टि से कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को देख लेते हैं। जल अपघटन या हाइड्रोलिसिस में ऊर्जा उत्पन्न होती है किस रूप में? दोस्तों जल अपघटन में ऊष्मा के रूप में ऊर्जा उत्पन्न होती है। पाश्चुराइजेशन किससे संबंधित है? तो दूध के निर्जर्मीकरण से, यानी दूध से जो जर्म्स हैं उनको हटाने या समाप्त करने से संबंधित है पाश्चुरीकरण। अगला प्रश्न है, अशुद्धियों के कारण द्रव का क्वथनांक पे क्या प्रभाव पड़ता है? दोस्तों यदि किसी द्रव में अशुद्धियां हैं तो उसका क्वथनांक बढ़ जाता है। अगला प्रश्न है, ठोस कपूर से कपूर वाष्प बनने की प्रक्रिया को क्या कहलाती, क्या कहलाती है? तो इसे ऊर्ध्वपातन कहते हैं। और चांदी पर काले रंग की परत चढ़ना किसका उदाहरण है? तो ये संक्षारण का उदाहरण है। इसके बाद आइए देखते हैं दोस्तों अकार्बनिक रसायन यानी इनऑर्गेनिक Chemistry से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों को। देखिए सबसे पहले हम आवर्त सारणी या पीरियाडिक टेबल के बारे में जानेंगे। दोस्तों आवर्त सारणी का सबसे पहले वैज्ञानिक विकास दमित्री मेंडलीव या दमित्री मेंडलीव के द्वारा किया गया। आधुनिक आवर्त सारणी का विकास हेनरी मोजले के द्वारा किया गया था। दोस्तों मेंडलीफ का आवर्त नियम जो था वो किस सिद्धांत पर आधारित था? तो मेंडलीफ का आवर्त नियम ये कहता था कि तत्वों के गुणधर्म उनके परमाणु भारों के आवर्ती फलन होते हैं, यानी जो वो सारणी मेंडलीफ ने बनाई थी वो तत्वों के परमाणु भारों के आधार पर। लेकिन जो आधुनिक आवर्त नियम है उसमें क्या है दोस्तों, तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुणधर्म उनके परमाणु क्रमांकों के आवर्ती फलन होते हैं। ये आधुनिक आवर्त नियम जो है आवर्त सारणी इस पर आधारित है और आवर्तिता नियम के आधार पर तत्वों का वर्गीकृत संयोजन किया जाता है। तो आवर्त सारणी का सबसे पहले वैज्ञानिक विकास मेंडलीफ ने किया था, जिनका जो उनका आवर्त नियम ये था कि तत्वों का गुणधर्म उनके परमाणु भारों के आवर्ती फलन होते हैं। आधुनिक आवर्त सारणी जिसका विकास हेनरी मोजले द्वारा किया गया है, इसमें ये माना जाता है कि तत्वों का भौतिक और रासायनिक गुणधर्म उनके परमाणु क्रमांकों के आवर्ती फलन होते हैं। परीक्षाओं की दृष्टि से कुछ तथ्यों को देख लेते हैं। देखिए दोस्तों, तीसरे और चौथे समूह के ऑक्साइड का सामान्य गुणधर्म क्या है? तो ये उभयधर्मी यानी क्षारीय और अम्लीय दोनों प्रकृति के होते हैं। अगला प्रश्न है, भूपर्पटी पर द्रव्यमान प्रतिशत के रूप में सर्वाधिक मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है? तो भूपर्पटी पर द्रव्यमान प्रतिशत के रूप में ऑक्सीजन पाया जाता है, जो छियालीस दशमलव आठ शून्य प्रतिशत है। अगला प्रश्न है, पृथ्वी पर पाए जाने वाले रासायनिक तत्वों की संख्या लगभग कितनी है? तो ये 118 है। और हीरे की खनिजीय बनावट क्या है? तो दोस्तों हीरा जो है वो कार्बन का अपर रूप है। आइए देखते हैं धातु, खनिज, अयस्क, उनके गुणधर्म और उपयोग के बारे में। तो तत्व या एलिमेंट किसे कहते हैं, सबसे पहले इसको जान लेते हैं। दोस्तों तत्व या एलिमेंट के प्रमुख स्रोत भूपर्पटी या अर्थ क्रस्ट होता है। तत्वों में धातु, अधातु, उपधातु, उप, ये सभी होते हैं। तो धातुएं, अधातुएं और उपधातु क्या हैं दोस्तों? उपधातु सेमी मेटल होते हैं, इसमें धातु और अधातु दोनों के गुण पाए जाते हैं। तत्व क्या हैं दोस्तों? तत्व ऐसे पदार्थ हैं जो एक ही प्रकार के परमाणुओं से बने होते हैं, उन्हें भौतिक और रासायनिक विधियों से तोड़ा नहीं जा सकता है। अब आइए तत्वों में प्रमुख रूप से धातुओं के बारे में सबसे पहले हम पढ़ते हैं। तो धातुएं क्या होती हैं इसको जानना जरूरी है। दोस्तों भूपर्पटी पर सर्वाधिक पाई जाने वाली धातु कौन सी है? ये एल्यूमिनियम होती है। और प्रकृति में इनकी प्राप्ति दो तरीके से, एक तो मुक्त अवस्था में और दूसरी संयुक्त अवस्था में होती है। मुक्त अवस्था में देखा जाए तो ये तत्व के रूप में इनकी प्राप्ति होती है। कम सक्रिय धातु है और कम सक्रिय धातुओं में गोल्ड, प्लेटिनम ये सभी धातुएँ होती हैं और ये प्रकृति में मुक्त अवस्था में पाई जाती हैं। लेकिन कुछ धातुएँ ऐसी हैं जो संयुक्त अवस्था में यौगिक के रूप में प्राप्त होती हैं। इनमें अधिक सक्रिय धातुएँ जैसे कैल्शियम, पोटेशियम आदि हैं जो कई धातुओं के साथ यौगिकों के रूप में मिलती हैं। दोस्तों धातुओं की क्रियाशीलता को हम कैसे समझेंगे? तो देखिए धातुएँ जो है आपेक्षिक क्रियाशीलता का अध्ययन करने के लिए हम कुछ जो है धातुओं को देखते हैं। इसमें आपेक्षिक अभिक्रियाशीलता के आधार पर सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातु ये जो तत्व है ये पोटेशियम है, उसके बाद सोडियम, फिर कैल्शियम, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, जस्ता, लोहा, लेड, कॉपर, पारा, इसके अलावा दोस्तों चांदी और स्वर्ण है। तो ये क्रम जो था ये सर्वाधिक अभिक्रियाशील इसमें पोटेशियम है और सबसे कम क्रियाशील स्वर्ण है। तो ये जो लिस्ट हमको दी गई है इसमें potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium और जस्ता ये सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातुएँ हैं। अब आइए देखते हैं दोस्तों धातुओं के बारे में। धातुओं में खनिज और अयस्क आते हैं। खनिज क्या है? धातु और उनके यौगिक पृथ्वी में जिस रूप में मिलते हैं उसे खनिज कहते हैं। अयस्क क्या है? तो दोस्तों ऐसे खनिज जिनसे धातुएँ निकालना आर्थिक दृष्टि से लाभदायक होता है उनको अयस्क कहते हैं। अब आइए जान लेते हैं प्रमुख धातुएँ और उनके अयस्क के बारे में, और ये परीक्षाओं में पूछे भी जाते हैं दोस्तों। देखिए सोडियम, सबसे पहले हम सोडियम खनिज अयस्क के बारे में जानते हैं। तो सोडियम जो है ये इसके अयस्क जो है बोरेक्स है, जिसका फार्मूला है N A two B four O seven into ten H two O. Trona, trona दोस्तों N A three H C O three का ट्वाइस और टू एच टू ओ ये सोडियम का खनिज अयस्क है। इसके अलावा ग्लाबराइट, रॉक साल्ट, क्रायोलाइट और चिलीसोरा ये सोडियम के खनिज अयस्क हैं दोस्तों। अब आइए देख लेते हैं पोटेशियम के खनिज अयस्कों के बारे में। देखिए पोटेशियम का जो प्रतीक है वो के होता है। शोनाइट, सिल्वाइन और कार्नेलाइट ये सोडियम के प्रमुख अयस्क हैं। देखिए शोनाइट, सिल्वाइन और कार्नेलाइट। इसके अलावा मैग्नीशियम खनिज के प्रमुख अयस्कों में देखिए दोस्तों एप्सोमाइट, मैग्नेसाइट, कीजेराइट और डोलोमाइट हैं। देखिए एप्सोमाइट जो होता है मैग्नीशियम सल्फेट होता है, मैग्नीशियम कार्बोनेट मैग्नेसाइट होता है, कीजेराइट मैग्नीशियम सल्फेट और इसमें जल की मात्रा देखिए होती है, और डोलोमाइट मैग्नीशियम कार्बोनेट और कैल्शियम कार्बोनेट का जो है ये अयस्क होता है। अब आइए देखते हैं कैल्शियम खनिज के अयस्कों के बारे में। देखिए कैल्शियम खनिज जो है जिप्सम यानी calcium sulphate C A S O four into two H two O. इसके अलावा limestone C A C O three calcium carbonate, fluorspar calcium fluoride देखिए फ्लोरोस्पार और calcite C A C O two इनसे प्राप्त होता है। तो कैल्शियम खनिज जिप्सम, लाइमस्टोन, फ्लोरोस्पार और कैल्साइट में मिलता है। एल्यूमिनियम के प्रमुख अयस्कों के बारे में जान लेते हैं। तो सबसे प्रमुख अयस्क एल्यूमिनियम का बॉक्साइट होता है दोस्तों। इसके अलावा डायस्पोर, कोरंडम और क्रायोलाइट ये एल्यूमिनियम के प्रमुख अयस्क हैं।
आइए देखते हैं कापर खनिज के प्रमुख अयस्कों के बारे में। तो कापर के एजुराइट, कैल्कोसाइट, मैलेकाइट और क्यूप्राइट। क्यूप्राइट मतलब का क्यूप्रिक ऑक्साइड जो होता है दोस्तों, ये क्यूप्राइट होता है और इससे कापर की प्राप्ति होती है। लेड खनिज, लेड खनिज और अयस्क के बारे में जानते हैं दोस्तों। लेड जो है गैलेना, मैटलोकाइट और सीरुसाइट से प्राप्त होता है। और सिल्वर खनिज और इसके प्रमुख अयस्कों में देखिए, सिल्वर के प्रमुख अयस्क हैं नेटिव सिल्वर, केरार्जीराइट और अर्जेंटाइट, ये सिल्वर के प्रमुख अयस्क हैं। इसके अलावा जिंक धातु के प्रमुख अयस्कों में जिंकाइट, जिंक ब्लेंड, कैलामीन और फ्रैंकलिनाइट हैं। देखिए कैलामीन जिंक कार्बोनेट होता है, जिंकाइट जिंक ऑक्साइड है और जिंक ब्लेंड जो है जिंक सल्फाइड होता है। तो ये देखिए, ये जिंक के प्राप्ति के प्रमुख अयस्क हैं। मैग्नीज दोस्तों, मैग्नीज के प्रमुख जो अयस्क हैं उसमें देखिए मैग्नाइट, पायरोलुसाइट और हाउसेमेनाइट है। तो ये मैग्नीज के प्रमुख अयस्क थे। आयरन दोस्तों, आयरन खनिज के प्रमुख अयस्कों में देखिए मैग्नेटाइट, हेमाइट, हेमाटाइट, लाइमोनाइट, सीडेराइट और आयरन पायराइट, ये आयरन यानी लोहा प्राप्ति के प्रमुख अयस्क हैं। परीक्षाओं की दृष्टि से कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को और जान लेते हैं। टिन का अयस्क क्या है? तो ये है कैसीटेराइट। दोस्तों एस एन ओ टू जो है ये टिन का अयस्क है। मरकरी का अयस्क क्या है? तो सिनेबार दोस्तों एच जी एस, ये मरकरी का अयस्क है। माणिक्य और नीलम का रासायनिक रूप क्या है? तो एल्यूमिनियम ऑक्साइड है। मोती की रासायनिक संरचना कैसी होती है? दोस्तों मोती जो है रासायनिक रूप से कैल्शियम कार्बोनेट होता है। प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक रूप क्या है? तो ये कैल्शियम सल्फेट जो है जलीय calcium sulphate C A S O four into half H two O दोस्तों, ये कैल्शियम सल्फेट, ये प्लास्टर ऑफ पेरिस होता है। और एक प्रश्न है, बैलाडीला प्रमुख खनन केंद्र है, तो ये हेमेटाइट लौह अयस्क, हेमेटाइट लौह अयस्क बहुत ही महत्वपूर्ण लौह अयस्क होता है जिसमें आयरन की मात्रा बहुत अधिक मात्रा में पाई जाती है। तो बैलाडीला प्रमुख खनन केंद्र है हेमेटाइट लौह अयस्क का। अब आइए देखते हैं मिश्र धातु किसे कहते हैं। दोस्तों जब किसी धातु में अन्य धातु या कार्बन जैसी अधातुओं अधातुओं के मिश्रण किया जाता है तो उससे प्राप्त धातु को मिश्र धातु कहा जाता है। जैसे पीतल, स्टील, गन मेटल, रांगा और कांसा, ये सभी मिश्र धातुओं के उदाहरण हैं।
अगला प्रश्न है दोस्तों, अमलगम बनाने वाली धातु कौन सी है? तो पारा अमलगम बनाने वाली धातु है। टांका या सोल्डर के अवयव क्या हैं? तो शीशा और टिन दोस्तों, सोल्डर जो वेल्डिंग होता है, वेल्डिंग किया जाता है, टांका या सोल्डर उसके अवयव होते हैं। अगला प्रश्न है, जिसकी उपस्थिति के कारण पीतल का रंग हवा में फीका पड़ जाता है, ये हाइड्रोजन सल्फाइड H2S होता है। और फोटोग्राफी में प्रयुक्त विलयन क्या है? ये सिल्वर ब्रोमाइड है। और अगला प्रश्न है, गैल्वेनाइजेशन में प्रमुख धातु क्या है? तो गैल्वेनाइजेशन में प्रमुख धातु जस्ता होता है। लोहे के ऊपर जस्ते की परत लगाकर इसको जीआई कह दिया जाता है, गैल्वेनाइज्ड आयरन, जिससे ये जंग रोधी बन जाती है। अब आइए प्रमुख मिश्र धातुओं के बारे में जानते हैं। यहाँ से कई बार परीक्षाओं में प्रश्न पूछे जाते हैं। दोस्तों पीतल, पीतल जो है वो तांबा और जिंक का मिश्र धातु है और इसका उपयोग बर्तन और सजावटी सामान बनाने में किया जाता है। स्टील, स्टील लोहा, कार्बन और निकिल का मिश्र धातु है जो भवन निर्माण, बर्तन, थाली, कप प्लेट के निर्माण में किया जाता है इसका उपयोग। और स्टेनलेस स्टील लोहा, निकिल, क्रोमियम और कार्बन इनका जो है मिश्रण है। और ये दोस्तों बर्तन और खेल के सामान बनाने में स्टेनलेस स्टील यानी जंग रोधी स्टील का प्रयोग किया जाता है। टांका या सोल्डर, तो ये सीसा और टिन का मिश्र धातु है। दो जोड़ों के मध्य टांका लगाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। कांसा, कांसा दोस्तों तांबा और टिन का मिश्र धातु है। ये मूर्ति, जहाज और सिक्कों के निर्माण में इसका उपयोग होता है। जर्मन सिल्वर, दोस्तों एक प्रश्न आता है कि किसमें सिल्वर नहीं होता है, तो याद रखिएगा जर्मन सिल्वर में सिल्वर नहीं होता है, इसमें तांबा, निकिल और जिंक होता है। इसका मिश्र धातु है जर्मन सिल्वर और बर्तन और आभूषण बनाने में इसका प्रयोग किया जाता है। बेल मेटल, तो इसमें तांबा और टिन होता है जिससे घंटी और घंटों का निर्माण किया जाता है। गन मेटल, इसमें टिन, जिंक और तांबा इसका मिश्रण है और बेयरिंग, स्ट्रीम पाइप फिटिंग और हाइड्रोलिक वाल्व बनाने में गन मेटल का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा एलनिको, दोस्तों एलनिको एल्यूमिनियम, निकिल, कोबाल्ट और लोहे का मिश्र धातु है। शक्तिशाली अस्थायी चुंबकों का निर्माण एलनिको के द्वारा किया जाता है। नाइक्रोम, तो ये निकिल और क्रोमियम और अल्प मात्रा में लोहा और मैग्नीज की मिश्र धातु है। तापीय अवयव या हीटिंग एलिमेंट का निर्माण नाइक्रोम से किया जाता है और जो हमारी जो दोस्तों हीटर होता है उसमें नाइक्रोम का तार प्रयुक्त किया जाता है।
ब्रिटानिया मेटल, तो ये टिन और एंटीमनी तथा तांबा का मिश्र धातु है। विभिन्न प्रकार के बर्तनों का निर्माण ब्रिटानिया मेटल के द्वारा किया जाता है। तो ये था आज का वीडियो। GS दृष्टि सामान्य विज्ञान के अंतर्गत हमने रसायन विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखा, जिसमें भौतिक और रासायनिक परिवर्तन, विलयन क्या है, विलयन के प्रकार क्या हैं, अकार्बनिक रसायन में हमने धातु, खनिज और मिश्र धातुओं से संबंधित प्रश्नों को कवर किया। ये आपके आगामी परीक्षाओं के सामान्य अध्ययन के रसायन विज्ञान खंड के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। दोस्तों, वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों GS दृष्टि सामान्य विज्ञान के अंतर्गत आज की वीडियो में आप पढ़ेंगे सभी परीक्षाओं के सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन के लिए उपयोगी रसायन विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग तीन, जिसमें आज की वीडियो में हम अधातुओं, कार्बन और उसके विभिन्न रूप जैसे ग्रेफाइट, फुलरीन, हाइड्रोजन और उसके प्रमुख यौगिक, हाइड्रोजन के समस्थानिक आदि के बारे में महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो GS दृष्टि रसायन विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग तीन। सबसे पहले हम कार्बन और उसके विभिन्न रूपों के बारे में जानेंगे। दोस्तों कार्बन जिसका कि प्रतीक सी होता है, कार्बन को हम सी से प्रदर्शित करते हैं। देखिए ये एक अधात्विक तत्व है और इसका परमाणु क्रमांक छः होता है, यानी आवर्त सारणी में दोस्तों ये छठवें नंबर पर स्थित है। और कार्बन सर्वाधिक यौगिकों वाला तत्व है। संयोजन इलेक्ट्रॉन इसके चार होते हैं और इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जो है कार्बन का वो N S two, one S two, two S two, two P two होता है। तो याद रखिएगा दोस्तों, कार्बन इसको सी से प्रदर्शित करते हैं। इसका परमाणु क्रमांक आवर्त सारणी में छः है और कार्बन जो है सर्वाधिक यौगिकों वाला तत्व है और संयोजन इलेक्ट्रॉन इसके चार हैं। आबंध या बंध का प्रकार जो है वो कार्बन के बांड का प्रकार जो होता है वो कोवैलेंट बांध या बंध यानी सहसंयोजी बंध बनाता है। आवर्त सारणी या पीरियाडिक टेबल में ये समूह चौदह के अंतर्गत पीरियड दो में यानी आवर्त दो के अंतर्गत आता है। दोस्तों कार्बन के कुछ अपर रूप भी होते हैं। देखिए कार्बन के एलोट्रोप्स या अपर रूप जो हैं वो क्या हैं, तो कार्बन के परमाणुओं के परस्पर आबंधन के तरीकों के आधार पर भिन्न भौतिक गुणों वाले कार्बन प्रतिरूप को कार्बन के अपर रूप कहते हैं। जैसे हीरा, ग्रेफाइट और फुलरीन ये कार्बन के अपर रूप कहे जाते हैं, जबकि इनका मूल तत्व जो है दोस्तों वो कार्बन ही होता है।
आइए जानते हैं हीरा के बारे में, हीरा या डायमंड। दोस्तों, हीरा जो है बहुत ही कीमती पदार्थ होता है। आप जानते हैं डायमंड ये विद्युत का कुचालक होता है। हीरा या डायमंड की जो विशेषता होती है दोस्तों, ये विद्युत का कुचालक होता है और इसका अपवर्तनांक बहुत अधिक होता है। हीरा बहुत अधिक कठोर होता है, ये कठोरतम प्राकृतिक पदार्थ होता है। दोस्तों, हीरा का वजन जो है वो कैरेट यूनिट में मापा जाता है और एक कैरेट दशमलव दो ग्राम के बराबर होता है। यहाँ पर एक प्रश्न आपके लिए है कि एक कैरेट कितने मिलीग्राम के बराबर होता है। दोस्तों, इसका उपयोग किसमें किया जाता है? तो हीरा जो है या डायमंड, इसका उपयोग आभूषण बनाने में, ड्रिलिंग में और कांच को काटने में किया जाता है, क्योंकि आप जानते हैं कि ये कठोरतम प्राकृतिक पदार्थ होता है और इससे कांच की कटाई भी की जाती है। इसकी संरचना कैसी होती है? दोस्तों, डायमंड की जो संरचना होती है वो दृढ़ त्रियामा, त्रिआयामी यानी थ्री डायमेंशनल संरचना होती है और ये चमकता इसलिए है क्योंकि इसका अपवर्तनांक बहुत अधिक होता है। आइए कोयले के प्रमुख प्रकारों के बारे में जानते हैं। दोस्तों, कोयला आप जानते हैं ये कार्बन ही होता है और कोयला का जो प्रमुख प्रकार है उसमें लिग्नाइट, बिटुमिन्स, बिटुमिन्स और एंथ्रेसाइट होते हैं। दोस्तों, एंथ्रेसाइट, बिटुमिन, सब बिटुमिन और लिग्नाइट, दोस्तों पीट, सब बिटुमिन को पीट भी कहा जाता है। देखिए, एंथ्रेसाइट, बिटुमिन, पीट और लिग्नाइट जो कोयले के प्रकार होते हैं दोस्तों, इसमें कार्बन की मात्रा के आधार पर तो देखा जाए तो सबसे उच्च कोटि का कोयला एंथ्रेसाइट कोयला होता है, जिसमें कार्बन की मात्रा पचासी प्रतिशत से भी अधिक होती है। बिटुमिन कोयला जो है इसमें 45 से पचासी प्रतिशत तक कार्बन होता है। सब बिटुमिन या पीट इसमें 35 से 45 प्रतिशत तक कार्बन और लिग्नाइट कोयला ये सबसे निम्न कोटि का कोयला होता है, इसमें कार्बन की मात्रा केवल 25 से 35 प्रतिशत होती है। तो देखिए, एंथ्रेसाइट, बिटुमिन, पीट और L, A B P L आप यहाँ से देख सकते हैं। सर्वाधिक कार्बन की मात्रा एंथ्रेसाइट में, दूसरे नंबर पे बिटुमिन में, तीसरे नंबर पे पीट या सब बिटुमिन में और सबसे कम कार्बन की मात्रा लिग्नाइट कोयले में पाई जाती है। तो ये था कोयले के प्रमुख प्रकार और आप जान लीजिए कि कोयला भी कार्बन ही होता है। ग्रेफाइट के बारे में जानते हैं दोस्तों, ग्रेफाइट इसकी विशेषताएं क्या हैं। तो देखिए, ग्रेफाइट जो है ये उच्च गलनांक का पदार्थ होता है, ये मुलायम होता है और ग्रेफाइट की विशेषता ये है कि ये विद्युत और ताप का सुचालक होता है। ग्रेफाइट का उपयोग कहाँ-कहाँ किया जाता है? तो दोस्तों, परमाणु संयंत्र जो हमारा न्यूक्लियर रिएक्टर बनाया जाता है उसमें मंदक के रूप में न्यूट्रॉन को अवशोषित करने में दोस्तों ग्रेफाइट का प्रयोग किया जाता है। पेंसिल बनाने में और जो विद्युत सेल बनते हैं, बैटरीज बनती हैं, उनके इलेक्ट्रोड के रूप में दोस्तों ये हमारा दोस्तों ये इलेक्ट्रोड के रूप में ग्रेफाइट का प्रयोग किया जाता है और भारी मशीनें जो होती हैं उसमें स्नेहक के रूप में या जिसको हम लुब्रिकेंट कहते हैं उसमें भी ग्रेफाइट का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों ग्रेफाइट की संरचना खटकोड़ी व्यूह होती है और ये देखिए ये संरचना इसकी है ग्रेफाइट की। अब आइए देखते हैं कार्बन के एक अपर रूप फुलरीन के बारे में महत्वपूर्ण तथ्यों को। देखिए फुलरीन दोस्तों इसका अन्य नाम बकमिंस्टर फुलरीन भी है। फुलरीन को बकमिंस्टर फुलरीन भी कहा जाता है और ये कार्बन की अत्यधिक अस्थायी संरचना होती है। दोस्तों ये 20 खटभुज और 12 पंचभुजों से निर्मित होता है फुलरीन और इसकी रासायनिक संरचना सी सिक्सटी। दोस्तों ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, 20 खटभुज और 12 पंचभुजों से निर्मित होती है और इसकी रासायनिक संरचना सी सिक्सटी होती है और फुलरीन अत्यधिक अभिक्रियाशील पदार्थ होता है। अब आइए कार्बन के कुछ यौगिकों के गलनांक और क्वथनांक के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर देखिए कार्बन के यौगिक हैं एसिटिक एसिड, जिसका फार्मूला होता है C S three C O O H, इसका गलनांक 290 केल्विन और क्वथनांक 391 केल्विन होता है। क्लोरोफार्म ये निश्चेतक के रूप में या बेहोशी के दवा के रूप में प्रयोग किया जाता है। इसका फार्मूला होता है C H C L three, इसका गलनांक 209 केल्विन और क्वथनांक 334 केल्विन होता है। इसके अलावा कार्बन का एक अन्य यौगिक है ethanol C two H five O H, इसका गलनांक एक सौ छप्पन केल्विन और क्वथनांक तीन सौ इक्यावन केल्विन होता है। और मीथेन आप जानते हैं सी एच फोर नब्बे केल्विन दोस्तों इसका गलनांक होता है और मीथेन का क्वथनांक 111 केल्विन है। परीक्षाओं की दृष्टि से कुछ अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों को देख लेते हैं। देखिए हीरे के अतिरिक्त कांच को खरोंचने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, तो ये है दोस्तों हाइड्रोफ्लोरिक अम्ल, एच एफ इसका फार्मूला होता है एच एफ, जो कि एक एसिड है हाइड्रोफ्लोरिक अम्ल। हीरे से दोस्तों कांच को खरोचा जा सकता है या उस पर चिन्ह अंकित किए जा सकते हैं, उसको काटा जा सकता है। इसी तरह हीरे के अलावा हाइड्रोफ्लोरिक अम्ल को भी कांच को खरोंचने के लिए प्रयोग किया जाता है। शुष्क बर्फ या ड्राई आइस किसे कहते हैं, तो दोस्तों ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को शुष्क बर्फ या ड्राई आइस कहते हैं। ऑक्सोकार्बन के संघटक कौन हैं, तो कार्बन और ऑक्सीजन। देखिए दोस्तों कार्बन और ऑक्सीजन जो हैं ये ऑक्सोकार्बन के संघटक हैं। अधातुओं में कार्बन के बाद आइए जानते हैं हाइड्रोजन और उसके यौगिकों के बारे में। दोस्तों हाइड्रोजन की प्रमुख विशेषताएं जान लेते हैं। देखिए हाइड्रोजन जो है दोस्तों ब्रह्मांड में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व है, इसका फार्मूला एच टू होता है।
दोस्तों, पृथ्वी की सतह पर तीसरा सर्वाधिक प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला तत्व है और हाइड्रोजन आवर्त सारणी में पहले नंबर पर है। इसका परमाणु क्रमांक एक है। इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास वन एस वन होता है और पृथ्वी के वायुमंडल में हाइड्रोजन की मात्रा दशमलव एक पाँच प्रतिशत पाई जाती है। इसका परमाणु भार या द्रव्यमान संख्या एक होती है और इसको कैपिटल एच से प्रदर्शित किया जाता है। दोस्तों, हाइड्रोजन जो है इसके कुछ समस्थानिक भी होते हैं, जैसे हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक जो सर्वमान्य हैं ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिए, हाइड्रोजन का ड्यूटीरियम, प्रोटियम और टाइट्रियम। देखिए देखिए सबसे पहले हम प्रोटियम के बारे में जानते हैं। इसका प्रतीक जो होता है एच और वन एच वन, यानी देखिए परमाणु क्रमांक एक और परमाणु भार जो है वो एक, ये प्रोटियम कहा जाता है। ये हाइड्रोजन का समस्थानिक है। और दोस्तों ये हाइड्रोजन का अस्थायी समस्थानिक होता है, इसमें न्यूट्रॉनों की संख्या जीरो होती है। ड्यूटीरियम, तो ड्यूटीरियम का फार्मूला या प्रतीक होता है वन एच टू, इसका परमाणु क्रमांक एक है, क्योंकि समस्थानिक जो होता है वो उसका स्थान या परमाणु क्रमांक सेम होता है, जबकि परमाणु भार भिन्न भिन्न होता है। तो इसका परमाणु भार टू होता है और परमाणु क्रमांक एक ही है। और इसको दोस्तों डी से, कैपिटल डी से ड्यूटीरियम को प्रदर्शित किया जाता है। ये भी हाइड्रोजन का अस्थायी समस्थानिक है। और ड्यूटीरियम की खोज यूरे ब्रिकवैड मर्फी द्वारा 1931 में की गई थी और इसमें एक न्यूट्रॉन भी इसके नाभिक में पाया जाता है। तीसरा तो देखिए प्रोटियम, ड्यूटीरियम और टाइट्रियम। टाइट्रियम का प्रतीक वन एस थ्री होता है और इसको कैपिटल टी से प्रदर्शित किया जाता है। जो टाइट्रियम हो दोस्तों, ट्राइट्रियम, ये रेडियो एक्टिव जो है तत्व है। इसके खोजकर्ता लोजियर, ब्लीकने और स्मिथ, इन्होंने 1934 में इसकी खोज की थी। और टाइट्रियम में दोस्तों न्यूट्रॉनों की संख्या दो होती है, तो एक प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन, यानी इसका जो परमाणु भार होता है वो तीन हो जाता है। तो ये हाइड्रोजन के प्रमुख समस्थानिक रहे। आइए ड्यूटीरियम के बारे में थोड़ा सा और विस्तार में जान लेते हैं। ड्यूटीरियम जो है वन एच टू इसका जो सूत्र होता है, ये द्विपरमाणुक तत्व है। दोस्तों ड्यूटीरियम को भारी जल या हैवी वाटर भी कहा जाता है। डी टू ओ का ऑक्साइड। दोस्तों ड्यूटीरियम के ऑक्साइड को डी टी ओ या भारी जल कहा जाता है। यूरे और वाशबर्न ने 1932 में भारी जल की खोज की थी और भारी जल रंगहीन, गंधहीन, स्वादहीन और जल में अविलेय होता है। और इसका उपयोग दोस्तों भारी जल का उपयोग न्यूक्लियर रिएक्टर या नाभिकीय संयंत्रों में न्यूट्रॉन के मंदक के रूप में किया जाता है और ड्यूटीरियम और ड्यूटेरियम के यौगिक बनाने के लिए भी इसका प्रयोग किया जाता है।
और दोस्तों, ड्यूटीरियम की विशेषताएं क्या-क्या हैं? देखिए, शरीर के लिए ये हानिकारक है, पौधों के विकास को रोक देता है और ड्यूटीरियम बीजों का अंकुरण भी रोक देता है। देखिए दोस्तों, जल, जल की प्रकृति के आधार पर मृदु जल और कठोर जल में जो है इसको विभाजित किया जाता है। मृदु जल या सॉफ्ट वाटर क्या होता है? मीठा जल जिसको कहते हैं। दोस्तों, ऐसा जल जो साबुन के साथ आसानी से झाग देता हो उसको मृदु जल कहते हैं, और ऐसा जल जो साबुन के साथ कठिनाई से झाग देता है या नहीं देता है उसको कठोर जल कहते हैं। और कठोरता का कारण क्या होता है? दोस्तों, जल की कठोरता का कारण जल में घुले कैल्शियम और मैग्नीशियम के बाइकार्बोनेट, क्लोराइड, सल्फेट और नाइट्रेट आदि जो लवण होते हैं ये जल की जो है कठोरता के कारण होते हैं। आइए देखते हैं हाइड्रोजन परऑक्साइड के बारे में। हाइड्रोजन परऑक्साइड या एच टू ओ टू क्या है? दोस्तों, हाइड्रोजन परऑक्साइड की खोज थीनार्ड द्वारा 1818 में की गई थी। इसको एच टू ओ टू से जो है संबोधित किया जाता है। हाइड्रोजन परऑक्साइड का गुण क्या है? ये दोस्तों फीका नीले रंग का गाढ़ा द्रव होता है और जल, एल्कोहल और ईथर में हाइड्रोजन परऑक्साइड विलेय है। जीरो डिग्री सेल्सियस पर इसका आपेक्षिक घनत्व एक दशमलव चार सात होता है। क्वथनांक दोस्तों एक सौ पचास दशमलव दो डिग्री सेल्सियस और हिमांक दशमलव माइनस दशमलव चार तीन डिग्री सेल्सियस हाइड्रोजन परऑक्साइड का हिमांक होता है। सबसे ज़रूरी है इसका उपयोग जानना। तो दोस्तों हाइड्रोजन परऑक्साइड का उपयोग जो है कीटनाशक यानी जर्मिसाइड के रूप में किया जाता है। एंटीसेप्टिक यानी घाव को धोने, गरारे करने और कान साफ करने के लिए हाइड्रोजन परऑक्साइड का उपयोग किया जाता है। हाइड्रोजन परऑक्साइड दोस्तों हाथी दांत, ऊन, रेशम, पंख और बाल आदि के विरंजन में भी प्रयोग किया जाता है और दूध और शराब आदि के परिरक्षण या प्रिजर्वेशन में इसका उपयोग किया जाता है। इसके अलावा राकेट, जेट, पनडुब्बी और तारपीडो के प्रोपल्सन यानी नोदन में भी हाइड्रोजन परऑक्साइड का प्रयोग किया जाता है। और इसके अलावा ईंधन और ईंधन के ऑक्सीकारक के रूप में या उसमें ऑक्सीजन की सप्लाई के लिए हाइड्रोजन परऑक्साइड प्रयुक्त होता है। तो ये था दोस्तों हाइड्रोजन परऑक्साइड के बारे में महत्वपूर्ण तथ्य। 1818 में इसकी खोज थिनार्ड द्वारा की गई थी। अब आइए देखते हैं परीक्षाओं की दृष्टि से कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को। देखिए, पहला है कि प्रयोगशाला में हाइड्रोजन का संश्लेषण किसके द्वारा होता है? तो ये दानेदार जिंक की तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से अभिक्रिया द्वारा। दोस्तों, जब हम प्रयोगशाला में या लेबोरेटरी में हाइड्रोजन का निर्माण करते हैं तो दानेदार जिंक की तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल यानी एच सी एल अम्ल से अभिक्रिया द्वारा हाइड्रोजन का संश्लेषण होता है। अगला प्रश्न है, साधारण साबुन सोडियम लवण होता है तो ये स्टीयरिक एसिड होता है जिसका फार्मूला सी सत्रह एच पैंतीस सी ओ ओ एच होता है। दोस्तों, जो साधारण साबुन ये स्टीयरिक एसिड सोडियम लवण होता है। अगला प्रश्न है, भार के अनुसार पानी में एच टू ओ में हाइड्रोजन की प्रतिशतता कितनी होती है? तो दोस्तों, भार के अनुसार यदि हम एच टू ओ में पानी की प्रतिशतता निकालेंगे तो ये ग्यारह दशमलव एक एक प्रतिशत होती है। हाइड्रोजन के जलाने से क्या प्राप्त होता है? दोस्तों, हाइड्रोजन के जलाने से पानी प्राप्त होता है, two H two plus O two, तो ये टू एच टू ओ हो जाता है जो कि जल प्राप्त होता है। अगला प्रश्न है, न्यूक्लियर रिएक्टरों में विमंदक के रूप में और प्रशीतक दोनों की तरह किसका प्रयोग होता है? तो दोस्तों, न्यूक्लियर रिएक्टर या परमाणु रिएक्टरों में विमंदक और प्रशीतक दोनों के रूप में डी टू ओ या ड्यूटीरियम ऑक्साइड या भारी जल जिसको कहते हैं, इसका प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, समुद्री जल को शुद्ध बनाने में जो है किस प्रक्रिया का प्रयोग किया जाता है? तो इसे रिवर्स आस्मोसिस या उत्क्रम परासरण, जिसको हम घरों में आरओ वाटर कहते हैं, ये होता है। तो दोस्तों, आरओ जो है ये समुद्री जल को शुद्ध जल में बदलने की प्रक्रिया है या फिर जल से अशुद्धियों को निकालने की प्रक्रिया, जिसको उत्क्रम परासरण या रिवर्स आस्मोसिस कहते हैं। एक प्रश्न और है कि वनस्पति तेलों में वनस्पति तेलों के हाइड्रोजनीकरण के लिए उत्प्रेरक के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? तो ये निकिल का प्रयोग किया जाता है। आइए अक्रिय गैसों के बारे में जानते हैं। इसमें सल्फर, नाइट्रोजन, हाइड्रोजन और अक्रिय गैसों के संबंध में हम पढ़ेंगे। सबसे पहले अक्रिय गैसों की परिभाषा क्या है उसको जान लेते हैं। दोस्तों, अक्रिय गैसें वो होती हैं जो गैसें सामान्यतः रासायनिक अभिक्रिया नहीं करती हैं। कई प्रकार की गैसें हैं जो किसी पदार्थ से रासायनिक अभिक्रिया नहीं करती हैं, उनको अक्रिय उत्कृष्ट गैसें कहते हैं और आवर्त सारणी में इस समूह की संख्या 18 है। दोस्तों, प्रमुख अक्रिय गैसों में देखिए helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडान है। इनका सूत्र भी आपको जो प्रतीक है जानना जरूरी है। हीलियम को एच ई, नियान को एन ई, आर्गन को ए आर, क्रिप्टॉन को के आर, जेनान को एक्स ई और रेडान को आर एन से प्रदर्शित किया जाता है। और इन गैसों को दोस्तों अन्य नामों जैसे उत्कृष्ट गैस यानी नोबेल गैस और दुर्लभ गैस यानी रेयर गैस से भी संबोधित किया जाता है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो GS दृष्टि सामान्य विज्ञान के अंतर्गत रसायन विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग तीन, जो विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं के सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन के लिए बहुत ही उपयोगी है। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों GS दृष्टि सामान्य विज्ञान के अंतर्गत आज की वीडियो में प्रस्तुत है रसायन विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग चार, जिसमें आज की वीडियो में हम प्रमुख अक्रिय गैसें, सल्फर, नाइट्रोजन, हैलोजन तथा अम्ल, क्षार एवं लवण से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो GS दृष्टि रसायन विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग चार। सबसे पहले हम प्रमुख अक्रिय गैसों के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों अक्रिय गैसें जो होती हैं इनको उत्कृष्ट या नोबेल गैसें भी कहा जाता है और ये अन्य धातुओं और तत्वों से अभिक्रिया नहीं करती हैं। सबसे पहले हीलियम के बारे में जानते हैं। दोस्तों हीलियम का प्रतीक एच ई होता है और आवर्त सारणी में इसका क्रमांक दूसरा है। दोस्तों हीलियम का जो समूह है या अक्रिय गैसों का जो समूह है उसको समूह 18 कहा जाता है और ये आवर्त एक में आते हैं और ये ब्लॉक एस के तत्व हैं। दोस्तों हीलियम ब्लॉक एस के अंतर्गत आता है और इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास देख लीजिए आप, ये होता है वन एस टू। विशेषता इसकी हीलियम की ये है कि ब्रह्मांड में हाइड्रोजन के बाद दूसरा सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला तत्व है और अज्वलनशील, रंगहीन और हाइड्रोजन के बाद दूसरी सबसे हल्की गैस हीलियम है। इसका उपयोग कहाँ होता है? गुब्बारों में भरने के लिए, गहरे समुद्रों में गोताखोरों द्वारा वायु के स्थान पर सांस लेने के लिए हीलियम का प्रयोग किया जाता है। दूसरा महत्वपूर्ण अक्रिय गैस नियान है। दोस्तों नियान को एच ई एन ई से प्रदर्शित किया जाता है। इसका परमाणु क्रमांक 10 है और नियान समूह 18 में आता है, जैसा कि अन्य सभी अक्रिय गैसें आती हैं। आवर्त इसका 2 है और इलेक्ट्रॉनिक विन्यास one S two, two S two, two P six होता है। विशेषता ये है कि नियान एक रंगहीन, गंधहीन, स्वादहीन और वायु से हल्की गैस है। और नियान की खोज करने वाले जो वैज्ञानिक हैं इसमें सर विलियम रामसे और मॉरिस डब्ल्यू ट्रेवर्स ने अट्ठारह सौ अट्ठानवे में नियान गैस की खोज की थी। दोस्तों नियान का उपयोग तो टेलीविज़न और प्लाज्मा ट्यूब में, नियान लैंप में, एडवर्टाइजिंग साइन में और हाई वोल्टेज डिस्चार्ज ट्यूब में नियान गैस का प्रयोग किया जाता है।
आइए देखते हैं दोस्तों सल्फर के बारे में। सल्फर के महत्वपूर्ण जो है खनिज कौन से हैं, इनके प्रमुख ऑक्सो अम्ल कौन से हैं और प्रकृति में सल्फर कहाँ कहाँ पाया जाता है इसके बारे में। दोस्तों सल्फर जो है ये भूपर्पटी में दशमलव शून्य तीन प्रतिशत से दशमलव एक प्रतिशत तक इसकी मात्रा पाई जाती है। और सल्फर के जो खनिज हैं उनमें देखिए gypsum C A S O four into two H two O यानी कैल्शियम सल्फेट, एप्सम लवण यानी magnesium sulphate, M G S O four into seven H two O और बेराइट यानी barium sulphate B A S O four, ये सल्फेट खनिज हैं जिनसे सल्फर मिलता है। इसके अलावा प्रमुख सल्फाइड खनिजों में गैलेना पीबीएस होता है, यशद ब्लेंड यानी जिंक सल्फाइड और कॉपर पायराइट यानी C U F E H two, ये सल्फर के खनिज हैं। सल्फर के दोस्तों प्राकृतिक स्रोत क्या हैं, यानी सल्फर प्रकृति में कैसे प्राप्त होती है। दोस्तों ज्वालामुखियों में हाइड्रोजन सल्फाइड के रूप में ज्वालामुखियों से जो निकलने वाली गैस है, इसके अलावा अंडे, प्रोटीन, लहसुन, प्याज और सरसों, बाल तथा ऊन में सल्फर होता है। सल्फर के प्रमुख ऑक्सो अम्ल कौन से हैं? देखिए सल्फ्यूरस अम्ल जिसको कि H two S O three कहा जाता है, सल्फ्यूरिक अम्ल H two S O four और इसके अलावा परऑक्सीडाई सल्फ्यूरिक अम्ल H two S two O eight जिसको मर्सल अम्ल भी कहा जाता है, और पायरोसल्फ्यूरिक अम्ल H two S two O seven, H two S two O seven जिसको ओलम कहा जाता है, ये सल्फर के प्रमुख ऑक्सो अम्ल थे। आइए आगे देखते हैं अक्रिय गैस जेनान के बारे में। दोस्तों जेनान भी एक अक्रिय गैस है, इसका प्रतीक एक्स ई होता है, परमाणु क्रमांक चौदह चौवन है और समूह अट्ठारह। तो सभी अक्रिय गैसें अट्ठारह समूह के अंतर्गत आती हैं। देखिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण अक्रिय गैस है और ये आवर्त में फाइव यानी पी ब्लॉक का तत्व है। और जीनान की खोज विलियम रामसे और मॉरिस ट्रेवर्स द्वारा अठारह सौ अट्ठानवे में की गई थी। जेनान को स्ट्रेंजर गैस भी कहा जाता है। इसके अलावा दोस्तों जीनान जो है एक रंगहीन, गंधहीन, स्वादहीन और वायु से भारी गैस है। इसका उपयोग gas discharge lamp, laser, anaesthesia के रूप में और स्पोर्ट डोपिंग तथा न्यूरोप्रोटेक्टेंट के रूप में किया जाता है। Sulphur hexafluoride S F six. दोस्तों एस एफ सिक्स क्या है? तो इसकी संरचना अष्टफलकी यानी ऑक्टाहेड्रल होती है और सल्फर हेक्साफ्लोराइड जो गैस होती है ये दोस्तों रंगहीन, गंधहीन, अज्वलनशील और अकार्बनिक यौगिक है। इसका उपयोग दोस्तों इलेक्ट्रिक इंसुलेटर और रडार और तारपीडो में किया जाता है सल्फर हेक्साफ्लोराइड का प्रयोग।
सल्फ्यूरिक अम्ल क्या है? दोस्तों, सल्फ्यूरिक अम्ल को विट्रियोल का तेल भी कहा जाता है। देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण है, एच टू एस ओ फोर जिसको सल्फ्यूरिक अम्ल कहा जाता है, इसको विट्रियोल का तेल भी कहा जाता है। सल्फ्यूरिक अम्ल रंगहीन गाढ़ा तेलीय द्रव होता है और इसकी वाष्पशीलता निम्न होती है। ये प्रबल अम्लीय गुणों को धारण करता है और जल के प्रति इसकी प्रबल बंधुता होती है। सल्फ्यूरिक अम्ल का उपयोग कहाँ-कहाँ किया जाता है? तो दोस्तों, पेट्रोलियम के शोधन में, अपमार्जक के उपयोग उद्योग में, उर्वरकों जैसे अमोनियम सल्फेट और सुपर फास्फेट के उत्पादन में, इसके अलावा जो संचायक बैटरियां होती हैं उनमें भी सल्फ्यूरिक अम्ल तथा नाइट्रोसेलुलोज उत्पादों के उत्पादन में सल्फ्यूरिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। सल्फर का महत्वपूर्ण एक यौगिक है सल्फर डाइऑक्साइड। दोस्तों, सल्फर डाइऑक्साइड एक रंगहीन तीखी गंध वाली जल में अत्यधिक विलेय गैस है जिसका क्वथनांक दो सौ तिरसठ केल्विन होता है। सल्फर डाइऑक्साइड का उपयोग कहाँ किया जाता है? तो देखिए, शर्करा और पेट्रोलियम के शोधन में, ऊन और रेशम के विरंजन में, प्रतिक्लोर यानी एंटीक्लोर वे संक्रामक और परिरक्षक के रूप में। इसके अलावा सल्फाइड अम्ल, सोडियम हाइड्रोजन सल्फाइड और कैल्शियम हाइड्रोजन सल्फाइड के उत्पादन में भी सल्फ्यूरिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है या सल्फर डाइऑक्साइड का। अब आइए देखते हैं दोस्तों नाइट्रोजन और हैलोजन के बारे में महत्वपूर्ण तथ्यों को। सबसे पहले देखते हैं नाइट्रोजन के बारे में। दोस्तों, नाइट्रोजन जो है आवर्त सारणी में परमाणु क्रमांक सात पे स्थित है, यानी नाइट्रोजन का परमाणु क्रमांक सात है और इसके समस्थानिक जो हैं सेवन एन चौदह और सेवन एन पंद्रह हैं और आवर्त दो में ये ब्लॉक पी के अंतर्गत ग्रुप पंद्रह में आता है। नाइट्रोजन, तो दोस्तों नाइट्रोजन रंगहीन, गंधहीन, स्वादहीन और अविषैली गैस है। इसका उपयोग जो है ये देखिए, नाइट्रोजन का उपयोग अमोनिया और अन्य औद्योगिक रसायनों के निर्माण में, वायुयान के टायरों में भरने में और पौधों की वृद्धि के लिए नाइट्रोजन बहुत ही आवश्यक है। प्रयोगशाला में संश्लेषण, दोस्तों अमोनियम क्लोराइड यानी N H four C L के जलीय विलयन की सोडियम नाइट्राइट के साथ अभिक्रिया से प्रयोगशाला में इसका जो है संश्लेषण किया जाता है। अब हैलोजन के बारे में जानते हैं। दोस्तों हैलोजन जो है, जो ये कुछ गैसों का समूह है जिसको ग्रुप सत्रह में शामिल किया गया है और ये गैसें अत्यधिक अभिक्रियाशील अधात्विक तत्वों की श्रृंखला हैं।
जानते हैं हैलोजन के अंतर्गत कौन-कौन से तत्व आते हैं? फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन और एस्टेटीन। देखिए ये हैलोजन्स के उदाहरण हैं। सबसे अधिक अभिक्रियाशील हैलोजन फ्लोरीन होता है और फ्लोरीन सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व है। भौतिक अवस्था हैलोजन्स की देख लेते हैं। दोस्तों ब्रोमीन जो है द्रव अवस्था में, फ्लोरीन और क्लोरीन गैस अवस्था में और आयोडीन ठोस अवस्था में पाया जाने वाला हैलोजन है। और फ्लोरीन पीले रंग का होता है, क्लोरीन हरापन लिए हुए पीला होता है, ब्रोमीन रेड कलर का होता है और आयोडीन बैंगनी कलर का होता है। तो ये थी हैलोजन्स के संबंध में महत्वपूर्ण जानकारी। अब आइए देखते हैं अमोनिया के बारे में। दोस्तों अमोनिया को नाइट्रोसिल और वेपोरोल के नाम से भी जानते हैं। और अमोनिया तीखी गंध वाली गैस है, ये रंगहीन होती है और जल में अत्यधिक विलेय है। इसका हिमांक एक सौ अंठानवे दशमलव चार केल्विन और क्वथनांक दोस्तों दो सौ उनतालीस दशमलव सात केल्विन होता है। अमोनिया का उपयोग कहाँ किया जाता है तो जान लेते हैं। नाइट्रोजनी उर्वरकों और ammonium nitrate, urea, ammonia phosphate और अमोनियम सल्फेट के उत्पादन में। इसके अलावा अमोनिया का प्रयोग आंसू गैस यानी टीयर गैस के उत्पादन में भी किया जाता है। आंसू गैस क्या है दोस्तों? अश्रु गैस या आंसू गैस जो होता है ये अनियंत्रित भीड़ को तितर-बितर करने में इसका प्रयोग किया जाता है और इससे आंखों में जलन और आंसू टपकने लगती है। प्रमुख अश्रु गैसों में देखिए अल्फा क्लोरो एसिटोफिनान यानी C six H five C O O C H two C L, इसके अलावा acrolein C three H four O और क्लोरोपिक्रिन यानी C C L three N O two, ये प्रमुख आंसू गैसों के उदाहरण हैं। दोस्तों नाइट्रोजन के कुछ अम्ल भी हैं, इनको जानना जरूरी है। नाइट्रोजन के अम्ल देखिए दोस्तों, नाइट्रोजन के ऑक्सो अम्लों में कौन-कौन से अम्ल हैं? हाइपोनाइट्रस अम्ल H two N two O two, nitrous अम्ल यानी एच एन ओ टू और नाइट्रिक अम्ल यानी एच एन ओ थ्री। इसके अलावा नाइट्रिक अम्ल दोस्तों ये रंगहीन और प्रबल अम्ल की श्रेणी में आता है और नाइट्रोजन के जो अम्ल हैं इनका उपयोग अमोनियम नाइट्रेट का निर्माण, विस्फोटकों का निर्माण और नाइट्रेटों के संश्लेषण में किया जाता है। अब आइए देखते हैं दोस्तों क्लोरीन के बारे में। क्लोरीन इसका परमाणु क्रमांक 17 है और इसकी खोज कार्ल विल्हेम सीले द्वारा 1774 में की गई थी। दोस्तों एच सी एल यानी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल पर मैंगनीज ऑक्साइड की अभिक्रिया के द्वारा क्लोरीन की खोज हुई और ये वायु से 2.5 गुना भारी गैस है। इसका नामकरण ब्रिटिश वैज्ञानिक हम्फ्री डेवी के द्वारा किया गया था।
देखिए इसका उपयोग दोस्तों, तो देखिए क्लोरीन का उपयोग जो है ये काष्ठ लुगदी के उत्पादन में, कपास और वस्त्रों के विरंजन में, सोने और प्लेटिनम के निष्कर्षण में, इसके अलावा C H C L three, D D T आदि के उत्पादन में, पेयजल को जीवाणु रहित करने में और फास्जीन जैसे सी ओ सी एल टू, अश्रु गैस सी सी एल थ्री और मस्टर्ड गैस जैसी विषैली गैस के उत्पादन में भी दोस्तों क्लोरीन का प्रयोग किया जाता है। कुछ विविध प्रश्नों को देख लेते हैं। दोस्तों कीटभक्षी पौधों के बारे में आप जानते हैं। कीटभक्षी पौधे ऐसे जगह पर उगते हैं जहां पर भूमि में नाइट्रोजन की कमी होती है। भारत में दार्जिलिंग, मेघालय, नैनीताल और कश्मीर आदि में कीटभक्षी पौधे पाए जाते हैं। कीट भक्षण का कारण इनके क्या होता है? तो दोस्तों इन पौधों की वृद्धि के लिए आवश्यक नाइट्रोजन की प्राप्ति नहीं हो पाती है भूमि से, इसलिए नाइट्रोजन की प्राप्ति के लिए कीटों को मारकर उनके शरीर से ये नाइट्रोजन की प्राप्ति करते हैं। आइए परीक्षाओं की दृष्टि से कुछ अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों को देख लेते हैं। देखिए हास्य गैस या लाफिंग गैस किसे कहा जाता है? नाइट्रस ऑक्साइड यानी एन टू ओ को नाइट्रस ऑक्साइड का उपयोग किया जाता है। दोस्तों शल्य क्रिया के समय निश्चेतक के रूप में भी एन टू ओ का प्रयोग होता है। ट्यूबलाइट में भरी जाने वाली गैस कौन सी है? तो नियान और पारद वाष्प ये ट्यूबलाइट में भरी जाने वाली गैसें हैं। अश्रु गैस में प्रयुक्त होती है तो अमोनिया गैस आंसू गैस या टीयर गैस के रूप में प्रयुक्त होती है। अब आइए अम्ल, क्षार एवं लवण के बारे में जानते हैं। अम्ल क्या है? दोस्तों अम्ल या एसिड जो है ये लैटिन भाषा के एसियर शब्द से इसकी उत्पत्ति हुई है, जिसका अर्थ होता है खट्टा। प्रबलता, तो दोस्तों अम्ल की प्रबलता जो है H धनायन की संख्या पर निर्भर करती है और अम्ल का पीएच मान सेवन से कम होता है यानी लेस देन सेवन। प्राकृतिक स्रोत अम्ल के दही, नींबू का रस और सिरका ये अम्ल के प्राकृतिक स्रोत हैं। आइए जानते हैं दोस्तों क्षार यानी बेस के बारे में। तो क्षार या क्षारक किसे कहते हैं? देखिए स्वाद में कड़वे किंतु स्पर्श करने पर साबुन की भांति लगने वाले पदार्थों को क्षार कहा जाता है। जल में घुलनशील क्षारक क्षार कहलाते हैं। और दोस्तों सभी प्रकार या सभी क्षार क्षारक होते हैं, लेकिन सभी क्षारक क्षार नहीं होते हैं। क्षार की प्रबलता जो है वो ऑक्सीजन हाइड दोस्त, दोस्तों ओ एच ऋणायन की संख्या पर निर्भर करता है और क्षार का पीएच मान सेवन से अधिक होता है और इसका उदाहरण साबुन, चूने का पानी आदि है।
आइए जानते हैं दोस्तों अम्ल और बेस के बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को। दोस्तों सबसे पहले एसिड, प्रबल अम्ल में दोस्तों एच सी एल यानी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, एच टू एस ओ फोर यानी सल्फ्यूरिक अम्ल और एच एन ओ थ्री यानी नाइट्रिक अम्ल, ये प्रबल अम्लों की श्रेणी में आते हैं। दुर्बल अम्ल में C H three C O H और एच टू सी ओ थ्री आते हैं। और प्रबल क्षार में दोस्तों देखिए, प्रबल क्षार में सोडियम हाइड्रोक्साइड यानी N A O H, K O H यानी पोटेशियम हाइड्रोक्साइड और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ये प्रबल क्षार के उदाहरण हैं। जबकि दुर्बल क्षार में अमोनियम हाइड्रोक्साइड N H four O H है। लिटमस, दोस्तों लिटमस क्या है? तो लिटमस जो है प्राकृतिक सूचक या रंजक होता है। इसकी विशेषताएं ऐसी होती हैं कि दोस्तों देखिए, लिटमस जो है नीला लिटमस पेपर लाल हो जाता है अम्ल में। अम्ल में जब हम ब्लू लिटमस पेपर को डुबाते हैं तो ये रेड हो जाता है, लेकिन क्षार में हम रेड लिटमस पेपर को डुबाते हैं तो ये ब्लू हो जाता है। ये इसके लिटमस जो है इसका संकेतक होता है और ये प्राकृतिक सूचक या रंजक होता है लिटमस पेपर। दोस्तों रंग क्या है? तो आसुत जल में लिटमस पेपर का जो रंग होता है वो माव यानी नील शोण होता है। अम्लीय विलयन में इसका रंग लाल होता है और क्षारीय विलयन में लिटमस पेपर का रंग नीला होता है। इसका स्रोत क्या है? तो लिटमस पेपर दोस्तों लाइकेन या शैवाल से प्राप्त होता है। विलयन और कागज़ की पट्टियों के रूप में उपलब्ध होता है। और उदासीन विलयन दोस्तों ऐसे विलयन जो लाल अथवा नीले लिटमस पत्र के रंग को परिवर्तित नहीं करते हैं उनको उदासीन विलयन कहा जाता है। आइए देखते हैं अम्ल के कुछ प्राकृतिक स्रोतों को। एसिटिक अम्ल सिरका में, फार्मिक अम्ल चींटी के डंक में, साइट्रिक अम्ल दोस्तों नींबू कुल या साइट्रस फैमिली के फलों में, लैक्टिक अम्ल दही में, ऑक्जेलिक अम्ल पालक और टमाटर में, एस्कॉर्बिक एसिड आंवला साइट्रस फलों में और टार्टरिक एसिड इमली, अंगूर और कच्चे आम में पाया जाता है और ये अम्लीय प्राकृतिक स्रोत रहे। क्षारीय स्रोत देख लेते हैं दोस्तों। देखिए क्षार कैल्शियम हाइड्रोक्साइड चूने के पानी में मिलता है, अमोनियम हाइड्रोक्साइड खिड़की का कांच साफ करने के लिए प्रयुक्त मार्जक, और इसके अलावा सोडियम हाइड्रोक्साइड साबुन में, magnesium hydroxide milk of magnesia में और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड दोस्तों साबुन में प्राप्त होता है। आइए अम्ल क्षार सूचक के बारे में जानते हैं। देखिए नीला लिटमस विलयन जो है ये लाल रंग में परिवर्तन अम्ल के साथ हो जाता है और क्षार के साथ रंग में कोई परिवर्तन नहीं होता है।
लाल लिटमस विलयन जो है कोई परिवर्तन नहीं होता है अम्ल के साथ और क्षार में नीले रंग में परिवर्तन हो जाता है। हल्दी अम्ल के साथ कोई परिवर्तन नहीं, जबकि क्षार के साथ हल्दी लाल रंग में परिवर्तित हो जाती है। इसके अलावा मिथाइल ऑरेंज, मिथाइल ऑरेंज का अम्ल के साथ रंग में कोई लाल रंग में परिवर्तन हो जाता है और क्षार के साथ ये पीले रंग में। और फिनोप्थिलीन जो है अम्ल में कोई परिवर्तन नहीं, बल्कि क्षार के साथ फिनोप्थिलीन गुलाबी रंग में परिवर्तित हो जाता है। उदासीनी, उदासीनीकरण अभिक्रिया क्या कहते हैं? इस उदासीनीकरण अभिक्रिया क्या होती है दोस्तों? किसी अम्ल और क्षारक के बीच होने वाली अभिक्रिया को उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। दोस्तों अम्ल और क्षार मिलकर लवण, जल और ऊष्मा बनाते हैं और लवण, जल और ऊष्मा इसमें प्रमुख उत्पाद हैं। लवण क्या होते हैं दोस्तों? लवण के प्रकार जान लेते हैं। लवण या नमक साधारण रूप से देखा जाए तो ये साल्ट होते हैं और प्रबल अम्ल और प्रबल क्षार के जो है मिलने से उदासीन लवण का निर्माण होता है। इनका पीएच मान सात होता है, जैसे NaCl और CaSO4 यानी सोडियम क्लोराइड और कैल्शियम सल्फेट ये लवण के प्रकार हैं। अम्लीय लवण दोस्तों, अम्लीय लवण कैसे बनते हैं? तो प्रबल अम्ल और दुर्बल क्षार के संयोग से अम्लीय लवण बनते हैं। इनका पीएच मान सात से कम होता है, जैसे अमोनियम क्लोराइड और अमोनियम नाइट्रेट ये अम्लीय लवण के उदाहरण हैं। इसके अलावा जो क्षारीय लवण होते हैं ये प्रबल क्षार और दुर्बल लवण के दुर्बल अम्ल के मिलने से बनते हैं। क्षारों का पीएच मान आप जानते हैं सात से अधिक होता है। कैल्शियम कार्बोनेट और C H three C O O N A ये क्षारीय लवण के उदाहरण हैं। कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को और देख लेते हैं दोस्तों लास्ट में। देखिए, साधारण नमक किसे कहते हैं? सोडियम क्लोराइड को साधारण नमक कहते हैं। एंटासिड क्या होते हैं? तो भस्म जो होते हैं दोस्तों ये एंटासिड कहे जाते हैं। एक्वारेजिया कैसे बनता है? नाइट्रिक अम्ल और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के जो है तीन एक के अनुपात से एक्वारेजिया या अम्लराज का निर्माण होता है। इसके अलावा दोस्तों आयोडीकृत लवण में क्या रहता है? तो उसमें पोटेशियम आयोडाइड रहता है। चूने के पानी में कार्बन डाइऑक्साइड प्रवाहित करने पर उसका रंग कैसा हो जाता है? तो उसका रंग दूधिया हो जाता है। और नीला थोथा रासायनिक रूप से क्या है? तो ये है कैल्शियम सल्फेट, क्यूप्रिक सल्फेट। दोस्तों C U S O four into five H two O ये नीला थोथा कॉपर सल्फेट होता है, जिसको हम नीला थोथा कहते हैं। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो, सभी परीक्षाओं के सामान्य अध्ययन के लिए उपयोगी और महत्वपूर्ण रसायन विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग चार। आगे आप हमारे चैनल से इसी तरह अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के लिए जुड़े रहें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।
दोस्तों नमस्कार, यह है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों GS दृष्टि सामान्य विज्ञान के अंतर्गत आज की वीडियो में आप पढ़ेंगे सभी परीक्षाओं के सामान्य अध्ययन यानी जनरल स्टडीज के लिए उपयोगी और महत्वपूर्ण रसायन विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों का पांचवा भाग, जिसमें आज की वीडियो में हम कार्बनिक रसायन और बहुलक से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो GS दृष्टि रसायन विज्ञान का भाग पाँच। आइए दोस्तों, सबसे पहले कार्बनिक रसायन के अंतर्गत हम देखते हैं हाइड्रोकार्बन किसे कहते हैं और इसकी विशेषताएं क्या हैं। दोस्तों हाइड्रोकार्बन आप नाम से ही देख सकते हैं, हाइड्रो यानी हाइड्रोजन और कार्बन, तो इनकी विशेषता ये होती है कि हाइड्रोकार्बन कार्बन और हाइड्रोजन के यौगिक होते हैं और हाइड्रोकार्बन मुख्य स्रोत इसके कोयला और पेट्रोलियम हैं। दोस्तों हाइड्रोकार्बन के प्रकार कौन-कौन से होते हैं, तो देखिए हाइड्रोकार्बन दोस्तों एक संतृप्त हाइड्रोकार्बन होते हैं जिसमें एकल कार्बन कार्बन आबंध होता है, जैसे कि एल्केन, और दूसरा प्रकार असंतृप्त हाइड्रोकार्बन का होता है जो कि बहुल कार्बन कार्बन आबंध होता है, इसमें एल्कीन और एल्काइन आते हैं। तो बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, संतृप्त हाइड्रोकार्बन जो होते हैं वो एकल कार्बन कार्बन आबंध होता है, इसमें एल्केन आते हैं, जबकि असंतृप्त हाइड्रोकार्बन में बहुल कार्बन का कार्बन आबंध होता है, जैसे एल्कीन और एल्काइन। चक्रीय हाइड्रोकार्बन क्या हैं? दोस्तों चक्रीय हाइड्रोकार्बन जो होते हैं वो कार्बन परमाणुओं की संवृत्त श्रृंखला या वलय होते हैं, जैसे, जैसे इसके उदाहरण में साइक्लोएल्केन होता है। एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन, दोस्तों एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन जो होते हैं वो विशिष्ट गंध वाले हाइड्रोकार्बन होते हैं, इसमें बेंजीन, टालुइन और नेफ्थलीन आदि आते हैं। हाइड्रोकार्बन के उपयोग क्या हैं, इसको जानना जरूरी है। दोस्तों हाइड्रोकार्बन्स का उपयोग बहुलकों के निर्माण में किया जाता है, पेंट में विलायक के रूप में किया जाता है, रंजक यानी रंगने वाले जो द्रव्य हैं, पदार्थ हैं, उनके निर्माण में, और हाइड्रोकार्बन का उपयोग औषधियों के निर्माण में भी किया जाता है। एल्केन के बारे में आइए जानते हैं। दोस्तों एल्केन जो होते हैं वो कार्बन कार्बन यानी सीसी एकल आबंध युक्त संतृप्त विवृत श्रृंखला वाले हाइड्रोकार्बन, ये एल्केन कहे जाते हैं। सबसे सरलतम एल्केन मीथेन होता है, जिसका फार्मूला आप जानते हैं सी एच फोर होता है। इसका अन्य नाम पैराफिन होता है। दोस्तों पैरम जो है, पैराफिन जो है, पैरम यानी कम और एफिनिस यानी क्रियाशील, ये कम क्रियाशील जो है इससे मिलकर पैराफिन का निर्माण हुआ है। दोस्तों इसके गुणधर्म में देखिए, ये अध्रुवीय यौगिक होता है और दुर्बल वांडर वाल्स बल से ये जुड़े होते हैं। भौतिक अवस्था इनकी ये होती है कि इसमें सी वन से सी फोर तक गैस होते हैं, सी फाइव से सी सत्रह तक द्रव होते हैं और सी अट्ठारह और उससे अधिक ठोस अवस्था में पाए जाते हैं। दोस्तों एल्केन जो होते हैं वो अम्ल, क्षारक, ऑक्सीकारक और अपचायक पदार्थों के प्रति एल्केन सामान्यतः निष्क्रिय होते हैं। अब आइए एल्कीन के बारे में जानते हैं। दोस्तों एल्कीन जैसा कि हमने पहले पढ़ा है, ये एक कार्बन कार्बन युग्म बंध दोस्तों एलिफैटिक, एलिफैटिक दोस्तों एलिफैटिक असंतृप्त हाइड्रोकार्बन जिसमें एक कार्बन कार्बन युग्म बंध उपस्थित होता है, इसके अन्य नाम ओलिफिन भी होता है और इसका सामान्य सूत्र C N H two N होता है और सरलतम एल्कीन सी टू एच फोर है। दोस्तों प्रमुख एल्कीन में C two H four ethylene होता है और C three H six propylene होता है। एल्कीन के बाद आइए एथिलीन के बारे में जानते हैं। एथिलीन का रासायनिक सूत्र क्या है? दोस्तों एथिलीन का रासायनिक सूत्र सी टू एच फोर होता है और इसका संश्लेषण किस प्रकार से किया जाता है? देखिए एथिल एल्कोहल के जो दोस्तों 170 डिग्री सेल्सियस पर एच टू एस ओ फोर के साथ क्रिया करके सी टू एच टू और जल का निर्माण होता है। फार्मूला है C two H five O H H two S O four की उपस्थिति में 170 डिग्री सेल्सियस गर्म करने पर सी टू एच फोर और जल का निर्माण यानी एथिलीन का निर्माण होता है। एथिलीन का जो गुण है वो रंगहीन और मीठी गंध वाला, जल में अल्प विलेय और एथिलीन को सूंघने पर बेहोशी भी होती है। एथिलीन का अणुभार दोस्तों 28 होता है और इसका क्वथनांक 105 डिग्री सेल्सियस है। उपयोग क्या है? तो दोस्तों आप जानते हैं, बहुत बार परीक्षाओं में पूछा गया है, फलों को कृत्रिम विधि से पकाने के लिए एथिलीन का प्रयोग किया जाता है और एनेस्थेटिक यानी निश्चेतक के रूप में भी एथिलीन का प्रयोग किया जाता है। एथिलीन पॉलीथीन के निर्माण में प्रयोग किया जाता है और एक विषैली गैस है मस्टर्ड गैस के निर्माण में भी एथिलीन का प्रयोग किया जाता है। तो ये इसके उपयोग थे। दोस्तों उपयोग या जो हमारा अप्लाइड Chemistry है उसमें उससे संबंधित कई प्रश्न पूछे जाते हैं। तो एथिलीन के रासायनिक गुणधर्म के अलावा आपको इसके उपयोग या जो इसका हमारा अप्लाइड Chemistry है उसके बारे में जानकारी होना जरूरी है। अब आइए एल्काइंस के बारे में जानते हैं। दोस्तों एल्काइंस की परिभाषा क्या है? एलिफैटिक असंतृप्त हाइड्रोकार्बन जिनमें एक कार्बन कार्बन त्रिक बंध यानी bond C triple bond C होता है, इसको एल्काइन कहते हैं। इसका अन्य नाम एसिटिलीन भी होता है। तो देखिए एल्काइन को एसिटिलीन नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों इसका सामान्य formula C N H two N minus two होता है और सरलतम एल्काइन एथाइन होता है जिसमें H bond C bond C bond H होता है।
तो दोस्तों ये महत्वपूर्ण जो है हमने एल्काइन के बारे में जाना और ये इसका फार्मूला होता है C N H two N minus two और सरलतम एल्काइन एथाइन होता है। अब आइए देखते हैं एसिटिलीन के बारे में। दोस्तों एसिटिलीन का संश्लेषण C A C two plus two H two O, तब इसके बाद एच सी और H C H C A O H के ट्वाइस से इसका निर्माण होता है। एसिटिलीन का जो गुण है वो रंगहीन, गंधहीन, जल में अल्प विलेय होते हैं और ये वायु से हल्की गैस होती है। तो एसिटिलीन दोस्तों संपीड़ित एसिटिलीन या एसिटिलीन को संपीड़ित करने पर भयंकर विस्फोट भी होता है। एसिटिलीन का उपयोग क्या है इसको जानना बहुत जरूरी है। देखिए कार्बाइड लैंपों में प्रदीपक गैस के रूप में एसिटिलीन का प्रयोग किया जाता है। ऑक्सी एसिटिलीन ब्लो पाइप में धातुओं के वेल्डिंग और उन्हें काटने में। तो ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिए दोस्तों ब्लो, ब्लो पाइप में धातुओं के वेल्डिंग उन्हें काटने में ऑक्सी एसिटिलीन का प्रयोग किया जाता है और ये जो वेल्डिंग किया जाता है उसमें आप जान लीजिए कि एसिटिलीन गैस प्रयोग किया जाता है ऑक्सीजन के मिश्रण के साथ। अब आइए बेंजीन के बारे में जानते हैं। दोस्तों बेंजीन जो है इसकी खोज माइकल फैराडे ने 1825 ईस्वी में की थी। बेंजीन की खोज माइकल फैराडे द्वारा 1825 में की गई और बेंजीन का नामकरण मिटशर्ले द्वारा 1834 में की गई और इसका अणुसूत्र क्या है? C six H six. Benzene प्रमुख हाइड्रोकार्बन है। इसका सूत्र होता है दोस्तों सी सिक्स एच सिक्स। बेंजीन की संरचना की खोज किसके द्वारा की गई थी? तो देखिए एक रसायन शास्त्री रहे फ्रेडरिक ऑगस्ट केकुले द्वारा 1825 में बेंजीन की संरचना की खोज की गई और इसका वाणिज्यिक स्रोत यानी बेंजीन को प्राप्त करने का जो स्रोत है वो कोलतार है। बेंजीन किस रासायनिक प्रकार के अंतर्गत है? तो ये एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन है यानी विशिष्ट गंध वाला हाइड्रोकार्बन होता है। और यहाँ पर देखिए बेंजीन की संरचना दी गई है, ये खटफलकी होता है दोस्तों, सी सिक्स एच सिक्स आबंध के रूप में बेंजीन होता है। कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को देख लेते हैं जो परीक्षाओं की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण हैं। दोस्तों रासायनिक हथियार या केमिकल वेपन के रूप में प्रयोग की जाने वाली गैस कौन सी है? तो ये है मस्टर्ड गैस। ये बहुत ही हानिकारक गैस है। इसका फार्मूला है C four H ten C L two S और इसे मस्टर्ड गैस कहा जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, सिगरेट लाइटर में कौन सी गैस प्रयोग होती है? तो ब्यूटेन गैस प्रयोग होती है। छपाई में प्रयोग की जाने वाली स्याही किससे प्राप्त की जाती है? तो दोस्तों मीथेन के अपघटन से प्रिंटिंग प्रेस में प्रयोग की जाने वाली स्याही या इंक प्राप्त होती है।
अग्निशमक या अग्नि बुझाने के रूप में कौन सा रसायन प्रयुक्त किया जाता है? तो इसका नाम है पाइसिन। और बेंजीन में सिग्मा और पाई बंध की संख्या कितनी होती है? दोस्तों बेंजीन में सिग्मा बारह बंध होते हैं और तीन पाई बंध होते हैं। बेंजीन के बाद या महत्वपूर्ण प्रश्नों के बाद एल्कोहल के बारे में जानते हैं। दोस्तों एल्कोहल क्या है? तो एल्कोहल एलिफैटिक हाइड्रोकार्बन के हाइड्रॉक्सी व्युत्पन्न एल्कोहल होते हैं। आइए देख लेते हैं एल्कोहलों के सूत्र और नाम। देखिए सबसे महत्वपूर्ण है C H three O H. देखिए C H three O H इसको मेथिल एल्कोहल के नाम से जाना जाता है। C H three C H two O H ethyl alcohol, C H three C H two C H two O H A N propyl alcohol कहा जाता है इसको। इसके अलावा दोस्तों सी एच थ्री का ट्वाइस सी एच ओ एच इसको आइसोप्रोपिल एल्कोहल कहते हैं। देखिए C H three C H two का twice C H two O H C H three का twice C H C H two O H ये N butyl alcohol isobutyl alcohol होता है। इसके अलावा C H three C H two C H O H C H C H का सी एच थ्री ये एस ब्यूटिल एल्कोहल कहलाता है। और इसके अलावा सी एच थ्री का thrice C O H C H three C H two का थ्राइस, इसके अलावा C H two O H ये T butyl alcohol, N pentyl alcohol और एन एमिल एल्कोहल कहलाता है। तो ये थे एल्कोहलों के प्रमुख प्रकार और उनके सूत्र। अब आइए देखते हैं दोस्तों एथिल एल्कोहल के बारे में। देखिए एथिल एल्कोहल को एथेनॉल भी कहा जाता है और ये परिशुद्ध एल्कोहल होता है और इसमें परिशुद्ध एल्कोहल जो होता है दोस्तों इसको 100% एथिल एल्कोहल कहते हैं। एक प्रश्न आता है पावर एल्कोहल किसे कहते हैं? दोस्तों पेट्रोल, बेंजीन और एथिल एल्कोहल के मिश्रण को पावर एल्कोहल कहते हैं, याद रखिएगा। स्पिरिट ऑफ वाइन क्या है? तो दोस्तों सभी प्रकार के शराबों का प्रमुख अवयव जो है वो एथिल एल्कोहल भी एल्कोहल ही होता है। ग्रीन ग्रेन एल्कोहल या अनाज एल्कोहल किसे कहते हैं? दोस्तों स्टार्च युक्त पदार्थों से निर्मित एल्कोहल को ग्रेन एल्कोहल कहते हैं, जैसे जौ के किण्वन से प्राप्त एल्कोहल या फिर इसके अलावा दोस्तों जो स्टार्च युक्त पदार्थ हैं उसमें उसके एल्कोहल से प्राप्त उनसे यो, जो एल्कोहल होता है उसको ग्रेन एल्कोहल कहते हैं। गुण क्या है? तो एथिल एल्कोहल रंगहीन ज्वलनशील द्रव होता है और इसका तीखा स्वाद और गंध तेज होती है। ये एक उदासीन यौगिक होता है और कैल्शियम क्लोराइड के साथ अभिक्रिया करके एल्कोहलेट का निर्माण करता है। एथिल एल्कोहल का उपयोग किस में किया जाता है, इसके उपयोग क्या-क्या हैं? तो दोस्तों मेथिल युक्त स्पिरिट या मिथाइलेटेड स्पिरिट के निर्माण में, पेंट वार्निश, गोंद, सल्फर और आयोडीन के विलायक के रूप में, क्लोरोफार्म, आयोडोफार्म, ईथर और एथिलीन के निर्माण में, औषधि, टिंचर, परफ्यूम और वार्निश के निर्माण में। इसके अलावा दोस्तों अंतर्दहन इंजनों के ईंधन के रूप में, कार रेडिएटरों में एंटीफ्रीज के रूप में, क्योंकि इसका जो हिमांक होता है बहुत कम होता है, इसलिए ये जमने नहीं देता है, एंटीफ्रीज के रूप में काम करता है। और इसके अलावा स्पिरिट लैंप और एल्कोहल थर्मामीटर में एथिल एल्कोहल का प्रयोग किया जाता है। एक प्रश्न है दोस्तों, पानी की टंकी में फंगी को नष्ट करने के लिए कौन सा रसायन इस्तेमाल किया जाता है? तो ये कॉपर सल्फेट का प्रयोग किया जाता है। वॉशिंग सोडा रासायनिक रूप से क्या है? तो ये सोडियम कार्बोनेट होता है। एथिल एल्कोहल के बाद आइए मेथिल एल्कोहल के बारे में जानते हैं। दोस्तों मेथिल एल्कोहल का रासायनिक सूत्र C H three O H होता है। इसको मेथेनॉल या कार्बिनॉल के नाम से जाना जाता है। दोस्तों मेथिल एल्कोहल को काष्ठज स्पिरिट या वुड स्पिरिट भी कहा जाता है। साथ ही इसे काष्ठज नैफ्था या वुड नैफ्था भी कहते हैं। देखिए दोस्तों विंटर ग्रीन के तेल में मेथिल सैलिसिलेट और अन्य सुगंधित तेलों में एस्टरों के रूप में ये प्राप्त होता है। और देखिए हम जो मेथिल एल्कोहल के बारे में जान रहे हैं दोस्तों, मेथिल एल्कोहल एक रंगहीन, ज्वलनशील, अत्यंत विषैला और विस्फोटक प्रकृति का द्रव होता है। और मेथिल एल्कोहल का उपयोग पेंट, वार्निश और चमड़ा आदि को घोलने के विलायक के रूप में, पेट्रोल के साथ मिश्रित करके ईंधन के रूप में, रंजक यानी डायर्स और परफ्यूम और औषधियों के निर्माण में और पीने योग्य एथिल एल्कोहल के विकृतीकरण में भी मेथिल एल्कोहल का प्रयोग किया जाता है और रेडिएटर के लिए एंटीफ्रीज के रूप में मेथिल एल्कोहल प्रयुक्त होता है। एक प्रश्न है दोस्तों, बेकिंग सोडा क्या है? बेकिंग सोडा या जो खाने वाला सोडा होता है वो क्या है? तो ये सोडियम बाइकार्बोनेट होता है, N A H C O three इसका फार्मूला है। ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम क्या है? तो कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड C O C L two. ये विरंजक और दोस्तों विरंजक के रूप में, इसके अलावा जो है जल के शोधन के रूप में भी शोधित करने के लिए प्रयोग किया जाता है। अब आइए दोस्तों देखते हैं बहुलक यानी पॉलीमर्स के बारे में। बहुलक या पॉलीमर किसे कहते हैं इसको जान लेते हैं सबसे पहले। दोस्तों बहुलक की निर्माण प्रक्रिया क्या है? देखिए बहुलकों का निर्माण बहुलकीकरण के द्वारा किया जाता है, जिसमें बड़ी संख्या में सरल अणु जो होते हैं एक दूसरे से संयोग करके उच्च अणुभार के बृहद अणुओं को बनाते हैं। आप जानते हैं पॉलीमर बहुत प्रकार के अणु, तो सरल अणु कई प्रकार के सरल अणु मिश्रित होकर या संयोग करके उच्च अणुभार का बृहद अणु बनाते हैं। इसके द्वारा ही बहुलक का निर्माण किया जाता है। बहुलकों के प्रकार देख लेते हैं दोस्तों, बहुलकों के कौन-कौन से प्रकार होते हैं। एक तो प्राकृतिक बहुलक होते हैं, अर्ध संश्लेषित बहुलक होते हैं और संश्लेषित बहुलक। प्राकृतिक बहुलक क्या हैं दोस्तों? ये पादपों और जंतुओं से प्राप्त होते हैं। सेलुलोज, स्टार्च और रबर दोस्तों ये प्राकृतिक बहुलक के उदाहरण हैं। इसके अलावा जो अर्ध संश्लेषित या सेमी, आ, सेमी सिंथे, सिंथेटिक जो पॉलीमर्स होते हैं ये सेलुलोज से भी उत्पन्न होते हैं। सेलुलोज एसीटेट यानी रेयान और सेलुलोज नाइट्रेट इसके प्रमुख उदाहरण हैं। और सिंथेटिक बहुलक या संश्लेषित बहुलक जो होते हैं ये मानव निर्मित बहुलक होते हैं, जिसमें पॉलीथीन, ब्यूना एस और नायलॉन शामिल हैं। दोस्तों बहुलकों का उपयोग क्या है? तो देखिए, बहुलक प्लास्टिक उद्योग, प्रत्यास्थ बहुलकों के निर्माण, रेशों के निर्माण और पेंट और वार्निश, वार्निश उद्योग में इनका उपयोग किया जाता है। आइए प्रमुख बहुलकों के बारे में जानते हैं। पहले, सबसे पहले पॉलीएथिलीन के बारे में जानते हैं। दोस्तों पॉलीएथिलीन को पॉलीथीन भी कहा जाता है, जिसको हम लोग जो सामान ले आते हैं पॉलीथीन, उसको पॉलीएथिलीन कहा जाता है और ये एथिलीन का एक उच्च बहुलक है। दोस्तों पॉलीएथिलीन ताप सुनम्य प्लास्टिक होता है, विद्युत का कुचालक होता है, नम्य होता है और जल प्रतिरोधी होता है। इसके अलावा पॉलीथीन का उपयोग पैकिंग के लिए और जल से बचाव के लिए फिल्म और शीट के निर्माण में किया जाता है। दूसरा प्रमुख बहुलक है टेफ्लॉन। दोस्तों टेफ्लॉन का रासायनिक नाम पी टी एफ ई यानी पॉलीटेट्राफ्लोरोएथिलीन होता है और इसकी संरचना क्या होती है तो टेट्राफ्लोरोएथिलीन का ये उच्च बहुलक होता है। गुण क्या है दोस्तों? टेफ्लॉन जो है रासायनिक रूप से निष्क्रिय होता है, ये ऊष्मा प्रतिरोधी होता है और इसका गलनांक 330 डिग्री सेल्सियस होता है। टेफ्लॉन के प्रमुख उपयोग क्या हैं दोस्तों? टेफ्लॉन जो है इंसुलेटिंग पदार्थों के निर्माण में प्रयोग किया जाता है। सांद्र अम्लों को भरने के लिए केन बनाने में इसका प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा ऊष्मा और रासायनिक पदार्थों के प्रति अस्थायी वस्तुओं जैसे गैस्केट और सील बनाने में तथा कुकिंग बर्तनों पर लेपन में टेफ्लॉन का प्रयोग किया जाता है। आपने देखा होगा घरों में जो काले कलर की लेपित जो बर्तन होते हैं, टेफ्लॉन तवा, टेफ्लॉन कढ़ाई, ये सब टेफ्लॉन के द्वारा ही बनाए जाते हैं, उनका लेपन किया जाता है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो GS दृष्टि रसायन विज्ञान, जो विभिन्न परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। दोस्तों जो एक हमारा सैद्धांतिक Chemistry होता है वो तो Chemistry विषय के लिए, लेकिन जो अप्लाइड Chemistry होता है जिसका अनुप्रयोग किया जाने वाला रसायन विज्ञान, वो सामान्य अध्ययन के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो जो गुणधर्म है और उनके उपयोग Chemistry में, इनको जानना समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यहीं से प्रश्न पूछे जाते हैं। जैसे एथिल अल्कोहल का प्रयोग कहाँ किया जाता है, एथिलीन का प्रयोग कहाँ किया जाता है, पॉलीएथिलीन किसका बहुलक है, इसका उपयोग किस प्रकार किया जाता है, या टेफ्लॉन की संरचना किस प्रकार की होती है, इस तरह के प्रश्न परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों GS दृष्टि सामान्य विज्ञान के अंतर्गत आज की वीडियो में आप पढ़ेंगे सभी परीक्षाओं के सामान्य अध्ययन के लिए उपयोगी और महत्वपूर्ण रसायन विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग छः, जिसमें आज की वीडियो में हम प्रमुख बहुलक तथा विस्फोटक पदार्थों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो, GS दृष्टि रसायन विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग छः। सबसे पहले दोस्तों पॉलीविनाइल क्लोराइड के बारे में जानते हैं। ये एक महत्वपूर्ण बहुलक है जिसको शॉर्ट में पीवीसी यानी पॉलीविनाइल क्लोराइड कहा जाता है। दोस्तों इसको लोकप्रिय नाम पीवीसी यानी जन प्रचलित जो नाम है वो पीवीसी कहा जाता है और इसकी संरचना इस प्रकार की है कि ये विनाइल क्लोराइड का उच्च बहुलक है और इसका सूत्र जो होता है C two H three C L का एन होता है, यानी इसके बहुलकों की संख्या जो है उच्च बहुलक होता है। और पीवीसी का गुणधर्म क्या है दोस्तों? ये विद्युत कुचालक होता है, जल और नमी प्रतिरोधी होता है और इसका उपयोग पाइप बनाने में, ग्रामोफोन रिकॉर्ड, हैंडबैग, रेनकोट और अन्य जल प्रतिरोधी वस्तुएं बनाने में किया जाता है। आइए जानते हैं एक महत्वपूर्ण बहुलक नियोप्रीन के बारे में। नियोप्रीन को दोस्तों पॉलीक्लोरोप्रीन भी कहा जाता है। तो दोस्तों नियोप्रीन का अन्य नाम पॉलीक्लोरोप्रीन भी है। इसकी संरचना क्लोरोप्रीन का ये उच्च बहुलक है और इसका सूत्र C H two double bond C C L और bond C H double bond C H two का एन होता है और ये दोस्तों क्लो क्लोरोप्रीन का उच्च बहुलक होता है। इसकी विशेषता ये है कि ये नियोप्रीन या पॉलीक्लोरोप्रीन कृत्रिम रबर होता है एक प्रकार का और इसका उपयोग पाइप और बेल्ट बनाने में किया जाता है। आगे देखते हैं दोस्तों कार्बोक्सिलिक अम्ल। दोस्तों कार्बोक्सिलिक अम्ल क्या है? ये कार्बनिक यौगिकों का समूह है जिसमें कार्बोक्सिल समूह O bond C bond O H के रूप में क्रियात्मक समूह के रूप में उपस्थित होता है। इसको कार्बोक्सिलिक अम्ल कहा जाता है। दोस्तों कार्बोक्सिलिक अम्ल जो है वो कई प्रकार के होते हैं। इसमें देखिए मोनोकार्बोक्सिलिक, इसमें एक कार्बोक्सिल समूह होता है जैसे एसिटिक अम्ल। डाई कार्बोक्सिलिक दो कार्बोक्सिल समूह होते हैं जैसे सिक्सिनिक अम्ल। और ट्राई कार्बोक्सिलिक इसमें तीन कार्बोक्सिल समूह होते हैं, सी एच टू का ट्वाइस, सी ओ टू और एच का ट्वाइस। दोस्तों इसके उदाहरण हैं साइट्रिक अम्ल जैसे एच ओ सी, कोष्ठ में C H two C O two H का ट्वाइस। तो ये दोस्तों जो है कार्बोक्सिलिक एसिड के प्रमुख प्रकार रहे।
आइए देखते हैं संतृप्त मोनोकार्बोक्सिलिक अम्लों के सूत्र और नाम। देखिए दोस्तों, संतृप्त मोनोकार्बोक्सिलिक अम्लों में एक है फार्मिक अम्ल, जिसको एच सी ओ ओ एच कहा जाता है, और इसका आई यू पी ए सी नाम जो है वो मीथेनोइक अम्ल है। तो देखिए फार्मिक अम्ल साधारण नाम है, लेकिन आई यू पी ए सी नाम दोस्तों इसका मीथोनोइक अम्ल है। अगला है एसिटिक अम्ल। एसिटिक अम्ल का फार्मूला है C H three C O O H और एथेनोइक अम्ल इसका आई यू पी ए सी पद्धति में नाम है। प्रोपियोनिक अम्ल दोस्तों C H three C H two C O O H और प्रोपेनोइक अम्ल इसका आई यू पी ए सी नाम है। इसके अलावा देखिए C H three C H two C H two C O O H ये ब्यूटीरिक अम्ल होता है और इसका आई यू पी ए सी पद्धति में नाम ब्यूटेनोइक अम्ल है। और इसके अलावा सी एच थ्री का twice C H C O O O H ये आइसोब्यूटीरिक अम्ल होता है और इसको जो है दोस्तों टू मेथिल प्रोपोनोइक अम्ल के रूप में आई यू पी ए सी पद्धति में जाना जाता है। अब कुछ महत्वपूर्ण परीक्षोपयोगी तथ्यों को देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं परीक्षाओं की दृष्टि से, प्राकृतिक रबर का बहुलक है क्या? तो आइसोप्रीन दोस्तों, प्राकृतिक रबर आइसोप्रीन का बहुलक होता है। अगला प्रश्न है, प्लास्टिक से उत्पन्न होने वाली गैस कौन सी है? पॉलीएथिलीन गैस, ये हानिकारक गैस होती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने में प्रयुक्त बहुलक कौन सा होता है? तो ये पॉलीएमाइड होता है, जिसका ब्रांड नेम केवलर एवं लेक्सान बहुलक होता है, याद रखिएगा। नॉन स्टिक फ्राइंग कड़ाही में किसका लेप लगा होता है? तो ये टेफ्लॉन बहुलक का। और रेशम तंतुओं में क्या पाया जाता है दोस्तों? फाइब्रोइन पाया जाता है रेशम तंतुओं में। बेकेलाइट के संघटक क्या हैं? तो फिनाल और फॉर्मेल्डिहाइड दोस्तों ये बेकेलाइट के संघटक हैं। आइए देखते हैं मोनोकार्बोक्सिलिक एसिड के बारे में। दोस्तों इसका अन्य नाम वसीय अम्ल या फैटी एसिड होता है। इसको वसीय अम्ल इसलिए कहा जाता है क्योंकि इस श्रेणी के उच्च सदस्य जैसे पामिटिक एसिड, सी पंद्रह एच इकतीस सी ओ ओ एच आदि सर्वप्रथम वसा से प्राप्त किए गए थे, इसलिए मोनोकार्बोक्सिलिक अम्ल को फैटी एसिड या वसीय अम्ल कहा जाता है। दोस्तों सरलतम मोनोकार्बोक्सिलिक अम्ल क्या है? तो ये फार्मिक अम्ल है, जिसका फार्मूला एच सी ओ ओ एच होता है। और नीले लिटमस पर ये प्रभाव तो नीले रंग का लाल रंग में परिवर्तन कर देता है। और इसके भौतिक गुण जो होते हैं दोस्तों देखिए, इस श्रेणी के प्रथम तीन फार्मिक, एसिटिक और प्रोपियोनिक अम्ल जो होते हैं तीखी गंध वाले रंगहीन द्रव हैं। ब्यूटीरिक अम्ल से नैनोनिक अम्ल तक, नैनोनोइक अम्ल तक के वशीय अम्ल दुर्गंधित मक्खन जैसी गंध वाले तेली द्रव हैं और डेकेनोइक अम्ल से उच्च सदस्य गंधहीन ठोस होते हैं। तो दोस्तों ये था महत्वपूर्ण गुण, गुणधर्म मोनोकार्बोक्सिलिक एसिड का।
अब आइए देखते हैं फार्मिक अम्ल यानी फार्मिक एसिड के बारे में। इसको मेथेनोइक अम्ल भी कहा जाता है। फार्मिक अम्ल को इसका सूत्र होता है C H two O two. दोस्तों, फार्मिक अम्ल का जो प्राकृतिक स्रोत है वो लाल चींटी, मधुमक्खी और बर्रे के डंक में फार्मिक अम्ल पाया जाता है। नामकरण का कारण क्या है? दोस्तों, फार्मिक अम्ल के नामकरण का कारण ये है कि सबसे पहले चींटियों में, जिसका लैटिन नाम फार्मिका होता है, इसके आसवन से ये प्राप्त किया गया था, इसलिए इसको फार्मिक अम्ल कहा जाता है। फार्मिक अम्ल के भौतिक गुण क्या हैं? तो ये तीखी गंध, रंगहीन द्रव है और इसका गलनांक 8.4 डिग्री सेल्सियस और क्वथनांक 100.5 डिग्री सेल्सियस होता है। दोस्तों, फार्मिक अम्ल संक्षारक द्रव होता है और जल, एल्कोहल और ईथर में पूर्ण रूप से मिश्रणीय होता है। परीक्षाओं की दृष्टि से कुछ प्रश्न देख लेते हैं। देखिए, मांसपेशियों में एकत्रित होकर थकान लाने वाला अम्ल कौन सा है? तो ये लैक्टिक एसिड है। मक्खन में क्या होता है दोस्तों? मक्खन में ब्यूटाइरिक अम्ल पाया जाता है। आइए देखते हैं डाई कार्बोक्सिलिक अम्ल के बारे में। दोस्तों, डाई कार्बोक्सिलिक अम्ल जो होता है दो कार्बोक्सिल समूह से गठित होता है और सरलतम डाई कार्बोक्सिलिक एसिड जो होता है वो ऑक्जेलिक अम्ल होता है। दोस्तों, ऑक्जेलिक अम्ल को मैलोनिक अम्ल और सक्सीनिक अम्ल के नाम से भी जाना जाता है और जान लीजिए कि ऑक्जेलिक अम्ल डाई कार्बोक्सिलिक अम्ल होता है। एसिटिक अम्ल, दोस्तों एसिटिक अम्ल का अन्य नाम एथेनोइक अम्ल होता है और इसका फार्मूला है C H three C O O H. और दोस्तों एसिटिक अम्ल के प्राकृतिक स्रोत में सिरका और वनस्पतियों के सुगंधित तेल जो हैं वो एसिटिक अम्ल के प्राकृतिक स्रोत होते हैं। एसिटिक अम्ल का गुण क्या होता है? देखिए, एसिटिक अम्ल तीखी गंध वाले रंगहीन द्रव होते हैं, इनका क्वथनांक 118 डिग्री सेल्सियस होता है और सिरका और जो ये वनस्पतियों से प्राप्त पदार्थ हैं ये संक्षारक द्रव होते हैं। दोस्तों देखिए, इसको ग्लेशियल एसिटिक अम्ल भी कहा जाता है क्योंकि ये ठंडा करने पर बर्फ की तरह जम जाता है। अब आइए देखते हैं कुछ परीक्षा दृष्टि से महत्वपूर्ण प्रश्नों को। केले में मिलने वाला अम्ल कौन सा है? तो ये है टार्टेरिक अम्ल, केले में पाया जाता है। सेब में कौन सा अम्ल पाया जाता है? ये दोस्तों मैलिक अम्ल होता है। और शीतल पेय में कौन सा अम्ल है? इसको कार्बोनिल अम्ल कहते हैं, जो कि शीतल पेय में पाया जाता है। आइए देखते हैं विस्फोटक पदार्थ यानी एक्सप्लोसिव से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों को। सबसे पहले जानते हैं विस्फोटक क्या होता है। दोस्तों, विस्फोटक ऐसे पदार्थ जो ताप, घर्षण या उचित प्रहार के फलस्वरूप अपघटित होकर प्रकाश, ध्वनि और अत्यंत तेजी से फैलने वाली गैसों को उत्पन्न करके तीव्र विस्फोट करते हैं, उनको एक्सप्लोसिव यानी विस्फोटक कहा जाता है।
विस्फोटक के गुण धर्म ये हैं कि ये वाष्पशील न हो, आर्द्रताग्राही न हो, सस्ता और अस्थायी हो और सबसे महत्वपूर्ण बात ये कि ये तीव्र विघटनकारी होना चाहिए। आइए कुछ महत्वपूर्ण विस्फोटकों के बारे में जानते हैं। दोस्तों टीएनटी या ट्राई नाइट्रोटालुइन महत्वपूर्ण विस्फोटक है और दोस्तों इसका जो संश्लेषण या इसको कैसे प्राप्त किया जाता है तो टालुइन पर सांद्र नाइट्रिक अम्ल यानी एच एन ओ थ्री और सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल यानी H H two S O four की अभिक्रिया द्वारा देखिए टालुइन अम्ल प्राप्त किया जाता है। तो यहाँ पर देखिए टालुइन का जो सूत्र है O two N C H three N O two और एन ओ टू, ये टी एन टी यानी ट्राईनाइट्रोटालुइन का जो सूत्र है, फार्मूला है, बांड है। और टालुइन पर सांद्र नाइट्रिक अम्ल यानी एच एन ओ थ्री और सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल यानी H two S O four की अभिक्रिया द्वारा टी एन टी प्राप्त किया जाता है। दोस्तों टी एन टी हल्के पीले रंग का क्रिस्टली ठोस होता है और ये उच्च कोटि का विस्फोटक है। इसका उपयोग कहाँ किया जाता है तो याद रखिएगा दोस्तों टी एन टी का उपयोग बम और तारपीडो के निर्माण में, अमोनियम नाइट्रेट के साथ मिलाकर एमेटाल नामक विस्फोटक के निर्माण में इसका प्रयोग किया जाता है। दूसरा महत्वपूर्ण जो विस्फोटक है वो है टी एन जी यानी ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन। देखिए टाई ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन को दोस्तों एक अन्य नाम नोबल तेल के नाम से भी जाना जाता है और इसका संश्लेषण ग्लिसरीन पर सांद्र नाइट्रिक अम्ल और सल्फ्यूरिक अम्ल की अभिक्रिया द्वारा होता है। देखिए ग्लिसरीन पर concentrated H two S O four और एच एन ओ थ्री यानी नाइट्रिक अम्ल की अभिक्रिया द्वारा टी एन जी ट्राईनाइट्रोग्लिसरीन प्राप्त होता है। दोस्तों ये एक रंगहीन तैलीय द्रव होता है और अत्यंत ही विस्फोटक पदार्थ है। दोस्तों ट्राईनाइट्रोग्लिसरीन महत्वपूर्ण विस्फोटक है और इसका प्रयोग डायनामाइट के निर्माण में किया जाता है। अगला महत्वपूर्ण विस्फोटक है दोस्तों ट्राईनाइट्रोफिला फिनाल, जिसको टीएनपी भी कहा जाता है और इसको ट्राईनाइट्रोफिलान फिनाल को पिक्रिक अम्ल भी कहा जाता है। देखिए दोस्तों इसको कैसे प्राप्त किया जाता है, देखिए ये महत्वपूर्ण है। फिनाल और सांद्र नाइट्रिक अम्ल की अभिक्रिया द्वारा ट्राईनाइट्रोफिनाल या टीएनपी की जो है उत्पत्ति या इसको इसका संश्लेषण किया जाता है। ट्राईनाइट्रोफिलान फिनाल एक दोस्तों हल्का पीला रंग का क्रिस्टली ठोस पदार्थ होता है और ये प्रचंड यानी भयंकर विस्फोटक है। इसकी खोज अल्फ्रेड नोबेल के द्वारा की गई थी। दोस्तों ट्राईनाइट्रोफिनाल की खोज अल्फ्रेड नोबेल के द्वारा की गई थी। आइए देखते हैं डायनामाइट के बारे में। दोस्तों डायनामाइट को कैसे प्राप्त किया जाता है आइए जानते हैं। इसका संश्लेषण परंपरागत विधि में लकड़ी के बुरादे में नाइट्रोग्लिसरीन को अवशोषित कराकर प्राप्त किया जाता था। दोस्तों अल्फ्रेड नोबेल द्वारा अठारह में इसकी खोज की गई थी और आधुनिक विधि ये है कि नाइट्रोग्लाइसरीन ग्लिसरीन के स्थान पर सोडियम नाइट्रेट का प्रयोग किया जाता है।
जो है आ, हमारे डायनामाइट के संश्लेषण के लिए। दोस्तों डायनामाइट के खोजकर्ता वही हैं अल्फ्रेड नोबेल, जिनके नाम पर नोबेल पुरस्कारों की स्थापना की गई है। दोस्तों देखिए, डायनामाइट का उपयोग कुएं खोदने, सड़क बनाने और चट्टानों को तोड़ने के लिए भयंकर विस्फोट में किया जाता है। ब्लास्टिंग जिलेटिन क्या होता है? दोस्तों ब्लास्टिंग जिलेटिन क्या है? देखिए, ये 70% नाइट्रोसेलुलोज और 93% नाइट्रोग्लिसरीन का निर्माण जो है इसके संश्लेषण में किया जाता है और इसका प्रयोग खान खोदने और सुरंग बनाने में किया जाता है। तो ये था ब्लास्टिंग जिलेटिन, इसका प्रयोग खान खोदने और सुरंग बनाने में किया जाता है। आरडीएक्स क्या है? दोस्तों आप समाचारों में आरडीएक्स विस्फोटक के बारे में सुनते होंगे। इसका रासायनिक नाम साइक्लोट्राइमेथिलीन ट्राइनाइट्रेमीन होता है। इसके खोजकर्ता हैंस हेनिंग हैं, जिन्होंने 1899 में दोस्तों आरडीएक्स की खोज की थी। दोस्तों आरडीएक्स को यूएसए में साइक्लोनाइट कहा जाता है, जर्मनी में हेक्सोजन कहा जाता है, इटली में टी फोर और सी फोर कहा जाता है। देखिए, इसका प्रवर्धन जो है कैसे किया जाता है। पॉलीब्यूटाइन, एक्रिलिक अम्ल और पॉलीयूरेथेन जैसे प्लास्टिक पदार्थों के साथ आरडीएक्स मिलाकर प्लास्टिक बाडेड विस्फोटकों का निर्माण किया जाता है। तापमान और आग फैलने की गति को बढ़ाने के लिए एल्यूमिनियम चूर्ण के मिश्रण का प्रयोग इसमें किया जाता है और विस्फोटक उष्मा इसमें 1510 किलो कैलोरी प्रति किलोग्राम होती है। आपके लिए एक प्रश्न है, आरडीएक्स का फुल फॉर्म क्या होता है? आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, हमने नहीं बताया है इसलिए आपको कमेंट बॉक्स में इसका उत्तर बताना है। यहाँ पर देखिए, एक महत्वपूर्ण विस्फोटक गन काटन है। गन काटन का संश्लेषण रुई या लकड़ी के रेशों पर सांद्र नाइट्रिक अम्ल की अभिक्रिया द्वारा होता है। इसकी खोज सी एफ सायन बीन द्वारा 1846 में की गई थी और गन काटन दोस्तों महत्वपूर्ण विस्फोटक पदार्थ है जिसका उपयोग कई प्रकार के विस्फोटों में किया जाता है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो GS दृष्टि सामान्य विज्ञान के रसायन विज्ञान का छठवां भाग, जो आपके आगामी विभिन्न परीक्षाओं के सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन के लिए बहुत ही उपयोगी है। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों GS दृष्टि सामान्य विज्ञान के अंतर्गत आज की वीडियो में प्रस्तुत है सभी परीक्षाओं के सामान्य अध्ययन के लिए उपयोगी रसायन विज्ञान यानी Chemistry के महत्वपूर्ण प्रश्नों का संग्रह। दोस्तों आज की वीडियो में हम ईंधन, ईंधन के प्रकार, खाद्य संरक्षण, पोषण तथा औषधियों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
GS दृष्टि रसायन विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग सात। आइए दोस्तों, सबसे पहले देखते हैं ईंधन के दहन से कौन-कौन सी गैसें उत्पन्न होती हैं। देखिए, सबसे महत्वपूर्ण है दोस्तों ईंधन के दहन से कार्बन मोनोऑक्साइड गैस, जो कि CO इसका जो है प्रतीक होता है, सूत्र होता है CO, और ईंधन के अपूर्ण दहन से कार्बन मोनोऑक्साइड गैस उत्पन्न होती है। और कार्बन मोनोऑक्साइड अत्यंत विषैली और हानिकारक गैस है और दोस्तों ये ईंधन के अपूर्ण दहन से उत्पन्न होती है। ईंधन के दहन से कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है ये वायु की उपस्थिति में जब ईंधन का दहन किया जाता है तो कार्बन कार्बन डाइऑक्साइड गैस उत्पन्न होती है। और तीसरी महत्वपूर्ण गैस है सल्फर डाइऑक्साइड यानी SO2। ये कोयले और डीजल के दहन से सल्फर डाइऑक्साइड गैस जो है उत्पन्न होती है। तो दोस्तों ईंधन के दहन से जो मुख्य गैसें हैं कार्बन मोनोऑक्साइड जो कि ईंधन के अपूर्ण दहन से, कार्बन डाइऑक्साइड वायु की उपस्थिति में ईंधन के दहन से और सल्फर डाइऑक्साइड कोयले और डीजल जैसे हाइड्रोकार्बन के जो है दहन से उत्पन्न होती है। आइए देखते हैं ईंधन किसे कहते हैं। देखिए यहाँ पर आप चित्र के अनुसार देख सकते हैं कोयला, तेल, प्राकृतिक गैस, केरोसिन और जो प्रोपेन है ये सब ईंधन कहे जाते हैं। इसकी परिभाषा इस प्रकार से है दोस्तों, घरेलू और औद्योगिक उपयोगों से संबंधित ऊर्जा के प्रमुख स्रोत जैसे लकड़ी, काष्ठ, कोयला, पेट्रोल और मिट्टी का तेल, इनको ईंधन कहा जाता है। अच्छे ईंधन के प्रमुख गुण क्या-क्या हो सकते हैं? देखिए दोस्तों, अच्छा ईंधन वो होता है जो सहजता से यानी आसानी से उपलब्ध हो सके, जिसकी कीमत सस्ती हो और जिससे अधिक मात्रा में ऊष्मा की उत्पत्ति होती हो। और सबसे महत्वपूर्ण बात ये कि अच्छा ईंधन वो होता है जो जलने के बाद हानिकारक और अवांछनीय पदार्थ कम से कम या बिल्कुल न छोड़े। अब आइए देखते हैं ईंधन दक्षता यानी ऊष्मीय मान किसे कहते हैं। दोस्तों ईंधन दक्षता या ऊष्मीय मान किसी ईंधन के एक किलोग्राम के पूर्ण दहन से प्राप्त ऊष्मा की मात्रा को कहते हैं और ऊष्मीय मान का मात्रक किलो जूल प्रति किलोग्राम यानी के जे पर केजी होता है। आइए देख लेते हैं दोस्तों विभिन्न ईंधनों के ऊष्मीय मान को। देखिए दोस्तों, गोबर के उपले जो कि गांव में सबसे आसानी से उपलब्ध हैं, गोबर के उपले। और आज तो मान लीजिए सभी घरों में हम देखते हैं कि जो सिलेंडर गैस हो गया है आपके पास, सबके घरों में उपलब्ध हो गया है सरकार की योजनाओं के द्वारा भी।
लेकिन अभी भी कई गाँव में लकड़ी और गोबर के उपले ही प्रमुख ईंधन के रूप में, भोजन पकाने के रूप में प्रयोग किए जाते हैं। गोबर के उपले का जो ऊष्मीय मान होता है वो 6000 से 8000 किलो जूल प्रति किलोग्राम होता है। लकड़ी का 17000 से 22000 किलो जूल प्रति किलोग्राम ऊष्मीय मान है। कोयला दोस्तों 25000 से 33000 किलो जूल प्रति किलोग्राम है। पेट्रोल का ऊष्मीय मान दोस्तों देखिए पैंतालीस हजार किलो जूल प्रति किलोग्राम होता है, जबकि मिट्टी के तेल का ऊष्मीय मान पैंतालीस हजार किलो जूल प्रति किलोग्राम है और डीजल का भी पैंतालीस हजार किलो जूल प्रति किलोग्राम ऊष्मीय मान होता है। दोस्तों यहाँ पर देखिए कुछ गैसीय ईंधन हैं, जैसे मीथेन। मीथेन का ऊष्मीय मान पचास हजार किलो जूल प्रति किलोग्राम है। सीएनजी यानी कंप्रेस्ड नेचुरल गैस जो होता है इसका ऊष्मीय मान पचास हजार किलो जूल पर केजी होता है। एलपीजी यानी लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस ये पचपन हजार किलो जूल प्रति किलोग्राम इसका ऊष्मीय मान है, जबकि बायोगैस या जैव गैस जो है वो पैंतीस हज़ार से चालीस हज़ार प्रति किलो जूल प्रति किलोग्राम इसका ऊष्मीय मान होता है। और सबसे महत्वपूर्ण ईंधन जो है वो हाइड्रोजन है, जिसका कि ऊष्मीय मान एक लाख पचास हज़ार किलो जूल प्रति किलोग्राम होता है। लेकिन दोस्तों अभी हाइड्रोजन का जो आसानी से प्रयोग किया जाना अभी इसका बाकी है। बहुत आसानी से हाइड्रोजन को ईंधन के रूप में प्रयोग नहीं किया जा सकता है, क्योंकि ये जलने पर विस्फोट करता है और इसके लिए तरह-तरह की युक्तियाँ खोजी जा रही हैं कि किस तरह से हाइड्रोजन को सरल और सुगम ईंधन के रूप में प्रयोग किया जाए। आइए देखते हैं दोस्तों जीवाश्म ईंधन या फॉसिल फ्यूल किसे कहते हैं। देखिए, सजीव प्राणियों के मृत अवशेषों यानी जीवाश्मों से प्राप्त होने वाले कोयला, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस जैसे ईंधन जीवाश्म ईंधन कहलाते हैं। तो दोस्तों जीवाश्म ईंधन सजीव प्राणियों के मृत अवशेषों से प्राप्त होने वाले कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, इन ईंधन को जीवाश्म ईंधन कहते हैं। कोयला, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस प्रमुख जीवाश्म ईंधनों के उदाहरण हैं। आइए सबसे पहले कोयले के बारे में जानते हैं। दोस्तों कोयले की जो संरचना होती है वो मुख्य रूप से कोयले का जो मूल तत्व है वो कार्बन है और कार्बनीकरण की प्रक्रिया द्वारा जैसे मृत वनस्पतियों का धीरे धीरे प्रक्रम द्वारा कोयले में परिवर्तन, अत्यधिक समय से जो वनस्पतियां हैं, मृत वनस्पतियां, अत्यधिक ताप और दाब के द्वारा उनका कार्बनीकरण हो, होता है और इससे कोयले का निर्माण होता है। दोस्तों कोयले को काला सोना या ब्लैक गोल्ड भी कहा जाता है और इसका उप उत्पाद कोक और कोलतार होता है।
अब आइए देखते हैं कोक के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी। दोस्तों, कोक जो है ये कार्बन का लगभग शुद्ध रूप होता है। कोक कार्बन का लगभग शुद्ध रूप होता है और इसके गुण ये हैं कि ये कठोर, सरंध्र और काला पदार्थ होता है। इसका उपयोग यानी कोक का उपयोग दोस्तों इस्पात के औद्योगिक निर्माण में और धातुओं के निष्कर्षण में किया जाता है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। कोक जो है कार्बन का लगभग शुद्ध रूप है। ये कठोर, सरंध्र और काला पदार्थ होता है। इस्पात के औद्योगिक निर्माण में और धातुओं के निष्कर्षण में कोक का प्रयोग किया जाता है। कोलतार क्या है? दोस्तों, कोलतार जो होता है लगभग 200 पदार्थों का मिश्रण होता है। कोलतार लगभग 200 पदार्थों का मिश्रण है और दोस्तों इसकी, इसका गुण जो होता है, ये कोलतार जो होता है ये अप्रिय गंध वाला गाढ़ा द्रव होता है जिसकी गंध बहुत ही खराब होती है। दोस्तों, कोलतार का जो उपयोग है देखिए, संश्लेषित रंग, औषधि, विस्फोटक, सुगंध, प्लास्टिक, पेंट और फोटोग्राफिक सामग्री तथा छत निर्माण की सामग्री आदि में कोलतार का प्रयोग किया जाता है। कोयले के बाद आइए देखते हैं पेट्रोलियम के बारे में। दोस्तों, पेट्रोलियम को पारंपरिक तेल या हल्का तेल भी कहा जाता है और इसका स्रोत क्या है? तो पेट्रोलियम कहाँ से प्राप्त होता है दोस्तों? पेट्रोलियम समुद्र की तली या भूमि पर भूपर्पटी की गहराई से प्राप्त होता है। पेट्रोलियम के जो घटक हैं वो गैस, गैसोलीन, केरोसिन, डीजल तेल, नेफ्था, ग्रीस, मोम और एस्फाल्ट। देखिए, जो पेट्रोलियम है वो भूरे रंग का या गाढ़े भूरे रंग का गाढ़ा द्रव होता है और इसी पेट्रोलियम या क्रूड से gas, gasoline, kerosene, diesel, naphtha, grease, मोम और एस्फाल्ट आदि प्राप्त होता है। और दोस्तों, इसका उपयोग क्या है? तो पेट्रोलियम का उपयोग ईंधन के रूप में, पीड़कनाशकों, प्लास्टिक, कृत्रिम रेशे, पेंट और औषधियों के निर्माण के रूप में, कच्चे माल के रूप में किया जाता है। देखिए, कोल गैस क्या होती है? दोस्तों, कोयले के प्रक्रमण द्वारा कोक बनाते समय कोल गैस का निर्माण होता है। तो देखिए, कोयले का जब प्रक्रमण किया जाता है, प्रोसेसिंग किया जाता है कोक बनाने के लिए, उस समय कोयला गैस निकलती है और इसका उपयोग उद्योगों में ईंधन के रूप में किया जाता है। दोस्तों, आप जानते हैं कोयला एक महत्वपूर्ण जीवाश्म ईंधन होता है। कोयले के प्रमुख प्रकार जान लेते हैं, कौन-कौन से प्रकार हैं कोयले के। तो ये है दोस्तों, पहला पीट कोयला है जो कि निम्न श्रेणी का कोयला होता है। इसमें जल यानी जल वाष्प की मात्रा अधिक होती है, जिसके कारण ये धुआँ अधिक देता है और इसको निम्न श्रेणी का कोयला कहा जाता है। इसमें कार्बन की मात्रा कम पाई जाती है। दूसरा है लिग्नाइट। तो लिग्नाइट को दोस्तों भूरा कोयला कहा जाता है और ये सबसे कम ऊष्मा उत्पन्न करता है। एक है सब बिटुमिन। दोस्तों इसके अलावा बिटुमिनस होता है। बिटुमिनस सॉफ्ट कोक या सॉफ्ट कोयले को कहा जाता है। और एंथ्रेसाइट, देखिए दोस्तों एंथ्रेसाइट जो होता है ये कठोर कोयला होता है और ये कोयले का सबसे विशिष्ट श्रेणी या अच्छी श्रेणी का कोयला इसी में होता है। कार्बन की मात्रा इसमें सर्वाधिक होती है और एंथ्रेसाइट कोयले से सर्वाधिक ऊष्मा निकलती है। प्राकृतिक गैस या नेचुरल गैस, दोस्तों प्राकृतिक गैस या नेचुरल गैस जो है वो गैसीय हाइड्रोकार्बन और अन्य गैसों का मिश्रण होता है। और प्राकृतिक गैस के स्रोत यानी सोर्स क्या हैं? दोस्तों पेट्रोलियम के तेल कूप यानी पेट्रोलियम के जो पेट्रोलियम कुएँ होते हैं और प्राकृतिक दरारें होती हैं उनसे प्राकृतिक गैस प्राप्त होती है। और प्राकृतिक गैस के प्रमुख घटक यानी इंग्रेडिएंट्स जो होते हैं वो इसमें 45 से 85 प्रतिशत तक मीथेन पाई जाती है, एथेन, प्रोपेन और ब्यूटेन। तो देखिए प्राकृतिक गैस मीथेन, मुख्य रूप से मीथेन, एथेन, प्रोपेन और ब्यूटेन का मिश्रण होता है। और इसका उपयोग दोस्तों प्राकृतिक गैस का जो उपयोग है वो ईंधन के रूप में हाइड्रोजन, गैसोलीन और कार्बनिक यौगिकों के निर्माण में किया जाता है। एलपीजी क्या है? दोस्तों प्राकृतिक गैस से प्रोपेन और ब्यूटेन को अलग करके उच्च दाब पर द्रवित मिश्रण को एलपीजी कहा जाता है। तो एलपीजी कैसे प्राप्त होता है? जो तरल पेट्रोलियम गैस जिसको कहते हैं। दोस्तों तरल पेट्रोलियम गैस जो है वो नेचुरल गैस से यानी प्राकृतिक गैस से प्रोपेन और ब्यूटेन को अलग कर दिया जाता है और उसको उच्च दाब पर द्रवित अवस्था में सिलेंडर्स में भर दिया जाता है और इसको ही एलपीजी कहा जाता है। अब आइए देखते हैं दोस्तों खाद्य संरक्षण, पोषण और औषधियों से संबंधित प्रश्नों को। सबसे पहले खाद्य संरक्षण के बारे में देखते हैं। दोस्तों खाद्य संरक्षण या फूड प्रिजर्वेशन की जो विधियां हैं या तरीके हैं वो कौन-कौन से हैं? तो देखिए एक है फ्रीजिंग यानी कम तापमान पर वस्तुओं को रखना, एक है साल्टिंग यानी नमक के घोल में रखना, फिर पिकलिंग यानी इसको सिरके में अचार के रूप में प्रिजर्व करना, ड्राइंग यानी इसको सुखाना और एडिशन या शुगर यानी शुगर यानी चीनी के गाढ़े घोल में रखना। और ये सभी फूड प्रिजर्वेशन यानी खाद्य संरक्षण के तरीके हैं, क्योंकि इन तरीकों में जो जीवाणुओं का बढ़ना होता है वो कम हो जाता है और या फिर वो धीमी गति से होता है, इसलिए हमारे खाद्य पदार्थ संरक्षित रहते हैं। दोस्तों खाद्य संरक्षण की परिभाषा क्या है? वह प्रक्रिया जिसके द्वारा भोजन को छोटी या लंबी समयावधि के लिए खराब होने से बचाने के लिए सुरक्षा प्रदान किया जाता है उसको खाद्य संरक्षण कहते हैं। खाद्य संरक्षण के सिद्धांत क्या हैं?
तो दोस्तों, खाद्य संरक्षण का जो सिद्धांत है उसमें यह है कि भोजन सूक्ष्म जीवाणुओं से, जो सूक्ष्म जीवाणुओं की अभिक्रिया होती है उससे खराब हो जाता है। तो सूक्ष्म जीवाणुओं को नष्ट करके, सूक्ष्म जीवाणुओं की अभिक्रिया को रोककर या उसमें विलंब उत्पन्न करके और एंजाइमों की अभिक्रिया को रोककर खाद्य संरक्षण किया जाता है। खाद्य परिरक्षक या प्रिजर्वेटिव्स क्या होते हैं? दोस्तों, ऐसे पदार्थ जो सूक्ष्म जीवाणुओं के विकास को रोकने में सहायक होते हैं उनको खाद्य परिरक्षक कहते हैं। तो कई ऐसे रसायन हैं जो खाद्य परिरक्षक या फूड प्रिजर्वेटिव्स का काम करते हैं, जिसमें sodium benzoate, C six C seven H five N A O two और पोटेशियम मेटाबाइसल्फर, ये दो रासायनिक पदार्थ ऐसे हैं जो खाद्य परिरक्षक के रूप में प्रयोग किए जाते हैं। औषधियों के बारे में आइए जानते हैं दोस्तों, औषधियाँ या ड्रग्स किसे कहते हैं? ऐसे रासायनिक पदार्थ जिनका प्रयोग रोगों के निदान और दर्द निवारण आदि में किया जाता है उनको औषधियाँ कहा जाता है। औषधियाँ कई प्रकार की होती हैं। सबसे पहले हम ज्वरनाशक या एंटीपायरेटिक औषधियों के बारे में जानते हैं। दोस्तों, ऐसे रासायनिक पदार्थ जिसका प्रयोग उच्च ज्वर यानी फीवर में ताप कम करने के लिए किया जाता है उनको ज्वरनाशक कहा जाता है। ज्वरनाशक औषधियों में एस्पिरिन, एसिटिल सैलिसिलिक अम्ल को कहा जाता है, पैरासीटामोल और फिनएसिटिन, ये सभी ज्वरनाशक औषधियाँ हैं। ज्वरनाशक औषधियों में एस्पिरिन, पैरासीटामोल और फिनएसिटिन आती हैं। आगे आइए देखते हैं दोस्तों दर्द निवारक या दर्दनाशक औषधियों के बारे में। देखिए दोस्तों, ऐसी औषधियाँ जो मानसिक उलझन या अन्य तांत्रिकी को प्रभाव के दर्द को कम करती हैं, यानी शरीर के दर्द को, सिर दर्द को, ऐसी औषधियाँ जो मानसिक उलझन या अन्य तंत्रिका संबंधी को प्रभाव के दर्द को कम करती हैं उनको दर्दनाशक कहा जाता है। और ऐसी औषधियों में देखिए अनिद्राकारी दर्दनाशक होते हैं जैसे एस्पिरिन और पैरासीटामोल, निद्राकारी पीड़ानाशी और ऐसी औषधियाँ जो निद्रा उत्पन्न करती हैं अफीम उत्पाद जैसे मार्फिन, कोकीन और हीरोइन। तो दर्दनाशक या दर्द निवारक औषधियों में दो प्रकार के, एक अनिद्राकारी दर्दनाशक इसमें एस्पिरिन और पैरासीटामोल हैं, और निद्राकारी पीड़ाहारी में दोस्तों जो निद्रा उत्पन्न करने वाली औषधियाँ हैं उसमें अफीम उत्पाद जैसे मार्फिन, कोकीन और हीरोइन आते हैं।
अब आइए देखते हैं प्रतिरोधी या एंटीसेप्टिक औषधियों के बारे में। दोस्तों, एंटीसेप्टिक या प्रतिरोधी औषधियाँ क्या होती हैं? तो ऐसे रसायन जो सूक्ष्म जीव या माइक्रो ऑर्गेनिज्म को मारते हैं या उनकी वृद्धि को रोकते हैं, उनको एंटीसेप्टिक कहा जाता है। इसमें mercurochrome, boric acid, iodoform, potassium permanganate, ये सभी एंटीसेप्टिक औषधियों के रूप में प्रयोग की जाती हैं। कुछ औषधियाँ दोस्तों विसंक्रामक होती हैं। विसंक्रामक कौन सी औषधियाँ हैं? तो ऐसे रसायन जो जीवाणुओं या सूक्ष्म जीवों को शीघ्रता से नष्ट कर देते हैं उसको डिसइंफेक्टेंट कहा जाता है, यानी विसंक्रामक कहा जाता है। और इसका उपयोग दोस्तों उपकरणों, बर्तनों, फर्श और सैनिटरी फिटिंग आदि के विसंक्रमण के लिए किया जाता है। और इसके उदाहरण में देखिए phenol, methylphenol, hydrogen peroxide, chlorine, bleaching powder और सल्फर डाइऑक्साइड हैं। और इन सभी औषधियों का प्रयोग दोस्तों विसंक्रमण के लिए किया जाता है। और ये औषधियाँ सूक्ष्म जीवों को या जीवाणुओं को शीघ्रता से नष्ट कर देती हैं। अगला है दोस्तों प्रशांतक औषधियाँ। देखिए प्रशांतक औषधियाँ क्या होती हैं? तो ये औषधियाँ मानसिक तनाव कम करने और अवसाद को दूर करने में सहायक होती हैं। ऐसे औषधियाँ जो मानसिक तनाव को कम करती हैं और अवसाद को दूर करती हैं। इसमें देखिए इसके उदाहरणों में कौन-कौन सी हैं। इसमें रेजरपाइन, इसका स्रोत राउवोल्फिया सर्पेंटाइना नामक पौधा होता है और बार्बिट्यूरिक अम्ल से उत्पन्न ल्यूमिनल और ल्यूमिनल और दोस्तों सेकोनल आदि ये प्रशांतक यानी मानसिक तनाव को कम करने वाली औषधियों के रूप में प्रयोग किए जाते हैं। अब आइए देखते हैं प्रतिजैविक या एंटीबायोटिक। एंटीबायोटिक औषधियाँ क्या हैं? तो ऐसे रासायनिक पदार्थ जो जीवित कोशिकाओं से प्राप्त या निर्मित होते हैं और सूक्ष्म जीवों की जीवन प्रक्रियाओं को बाधित करते हैं और उन्हें नष्ट कर देते हैं, उनको एंटीबायोटिक कहा जाता है। और दोस्तों प्रथम प्रतिजैविक यानी प्रथम एंटीबायोटिक पेनिसिलिन, इसको उन्नीस सौ उनतीस में खोजा गया था। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन की खोज की थी और इसका स्रोत पेनिसिलियम नोटेटम नामक जीवाणु है। और दोस्तों पहली एंटीबायोटिक मेडिसिन पेनिसिलिन 1928 में निर्मित की गई थी। अब आइए देखते हैं बेहोशी कारक या एनेस्थेटिक। दोस्तों ऐसी औषधियाँ जो सभी प्रकार की कोशिकाओं, प्रमुखतः तंत्रिका तंत्र के जैव कार्यों के प्रति अचेतना उत्पन्न करती हैं, उनको बेहोशी कारक या निश्चेतक औषधियाँ कहते हैं। इसमें मुख्य रूप से क्लोरोफार्म शामिल है।
आइए प्रमुख खाद्य परिरक्षकों के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर देखिए प्रमुख खाद्य परिरक्षकों में एपोक्साइड, देखिए एपोक्साइड शुष्क फल और मसालों का परिरक्षण इससे किया जाता है। सोडियम मेटाबाइसल्फाइट, इसका उपयोग सास, जैम और अचारों के परिरक्षण में किया जाता है। सार्बिक अम्ल और उसके लवण, तो दोस्तों सार्बिक अम्ल और उसके लवण ईस्ट और फफूंदी की वृद्धि को रोकने के लिए, और सोडियम बेंजोएट ये मृदु पेय जो सॉफ्ट ड्रिंक होते हैं और अम्लीय भोजन के परिरक्षण के लिए देखिए सोडियम बेंजोएट रसायन का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। इसमें आपने देखा सभी परीक्षाओं के लिए सामान्य अध्ययन के अंतर्गत रसायन विज्ञान से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का संग्रह, जिसमें आपने ईंधन, ईंधन का ऊष्मीय मान क्या होता है, ईंधन के प्रकार कौन-कौन से होते हैं, इसके अलावा खाद्य संरक्षण क्या है, पोषण क्या है और औषधियाँ तथा उनके प्रकारों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को आपने पढ़ लिया। और ये प्रश्न जो हैं परीक्षाओं में बार-बार पूछे जाते हैं, इसलिए इनको तैयार करना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों रसायन विज्ञान का एक भाग और हम प्रस्तुत करेंगे, उसके बाद हम सीधे जीव विज्ञान पर आएंगे। तो अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। वीडियो जो आपके लिए उपयोगी हैं उनको देखते रहें। आपके विषयों के लिए जो भी काम करने वाले वीडियो हैं या जिनसे आपको लाभ हो सकता है उनको आप सिलेक्ट कर लीजिए, उनका प्लेलिस्ट बना लीजिए ताकि बार-बार दोहराने में आसानी रहे। इसके अलावा दोस्तों आपको जो एक जानकारी देनी थी, कई सारे दोस्तों के मैसेज आते हैं कि हमको पीडीएफ नोट्स चाहिए, तो इसके लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर, जो कि इसी नाम से है Margdarshan For Civil Services, Telegram download करके आप Margdarshan For Civil Services जब आप सर्च करेंगे तो चैनल मिल जाएगा, आप उसको ज्वाइन कर लीजिए और वहाँ पे ढेर सारे सैकड़ों पीडीएफ उपलब्ध हैं। आप वहाँ से अपनी जो आवश्यकता की पीडीएफ है आप उनको निकाल लीजिए, डाउनलोड कर लीजिए और अगर आप उसका प्रिंट आउट लेना चाहते हैं तो प्रिंट भी ले सकते हैं ताकि आगे आपको रिवाइज करने में आसानी रहे। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में प्रस्तुत है GS दृष्टि सामान्य विज्ञान के अंतर्गत रसायन विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग आठ, जो आपके आगामी परीक्षाओं के सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन के लिए बहुत ही उपयोगी तथा महत्वपूर्ण है। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
दोस्तों, आज की वीडियो में सबसे पहले हम उर्वरक के बारे में जानेंगे। उर्वरक यानी फर्टिलाइजर्स किसे कहते हैं। दोस्तों देखिए, पौधों की पोषण आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए मिट्टी में डाले गए पोषक तत्वों को उर्वरक कहते हैं। तो आप समझ लीजिए कि उर्वरक या फर्टिलाइजर्स वे पदार्थ हैं जो पौधों की पोषण आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए मिट्टी में डाले जाते हैं। इनको अकार्बनिक खाद्य भी कहा जाता है। दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण है पौधों की वृद्धि और विकास के लिए, उनके पोषक तत्वों की आपूर्ति के लिए जो पदार्थ मिट्टी में डाले जाते हैं उनको उर्वरक कहते हैं। उर्वरक अकार्बनिक खाद्य होते हैं। और दोस्तों, उर्वरकों में मुख्य रूप से नाइट्रोजनी उर्वरक, फास्फेटी उर्वरक और पोटेशीय उर्वरक होते हैं। तो तीन प्रकार के उर्वरक हैं, नाइट्रोजनी, फास्फेटी और पोटेशी। आइए जानते हैं दोस्तों, उर्वरक और खाद में क्या अंतर होता है। बहुत ही महत्वपूर्ण है, आप हमेशा सुनते हैं उर्वरक और खाद के बारे में। तो सबसे पहले जानते हैं उर्वरक और खाद में अंतर क्या है। देखिए दोस्तों, उर्वरक एक अकार्बनिक लवण है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। उर्वरक जो है पौधों की आवश्यकताओं या पोषण आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए एक अकार्बनिक लवण है, जबकि खाद एक प्राकृतिक पदार्थ है जो गोबर, मानव अपशिष्ट और पौधों के अवशेष के विघटन से प्राप्त होता है। दूसरा अंतर ये है कि उर्वरक का जो उत्पादन होता है वो फैक्ट्रियों में होता है, जबकि खाद खेतों में बनाई जाती है। तीसरा अंतर ये है कि उर्वरक से मिट्टी को ह्यूमस प्राप्त नहीं होता है, जबकि खाद से मिट्टी को ह्यूमस प्रचुर मात्रा में प्राप्त होता है। चौथा अंतर उर्वरक और खाद में ये है कि उर्वरक में पादप पोषक जैसे कि नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम प्रचुरता में होते हैं, जबकि खाद में पादप पोषक तुलनात्मक रूप से कम होते हैं। लेकिन अगर जो संपोषणीय जो पोषण है उसके हिसाब से देखा जाए तो उर्वरक की तुलना में खाद जो हैं अधिक संपोषणीय होते हैं, क्योंकि इनसे मिट्टी की गुणवत्ता और उर्वरता दीर्घकाल तक बनी रहती है। सबसे पहले आइए जानते हैं नाइट्रोजनी उर्वरकों के बारे में। दोस्तों, नाइट्रोजनी उर्वरक में अमोनिया युक्त उर्वरक, नाइट्रेट उर्वरक, अमोनिया नाइट्रेट उर्वरक और एमाइड युक्त उर्वरक आते हैं। और भारत में सर्वाधिक उत्पादित होने वाला नाइट्रोजनी उर्वरक यूरिया है। नाइट्रोजनी उर्वरकों में नाइट्रोजन की प्रतिशतता कितनी होती है? देखिए, अमोनियम सल्फेट दोस्तों एक नाइट्रोजनी उर्वरक है, इसमें नाइट्रोजन 21 प्रतिशत होता है। अमोनियम क्लोराइड में 25 प्रतिशत नाइट्रोजन होता है। अमोनियम नाइट्रेट में नाइट्रोजन की मात्रा 35 प्रतिशत होती है। कैल्शियम नाइट्रेट में 17 प्रतिशत, सोडियम नाइट्रेट में 16 प्रतिशत, कैल्शियम साइनामाइड में 21 प्रतिशत नाइट्रोजन होता है। और यूरिया जो है दोस्तों इसमें 46 या छियालीस दशमलव चार प्रतिशत नाइट्रोजन होता है।
फास्फेटी उर्वरक, तो प्रमुख फास्फेटी उर्वरक मोनोफास्फेट, डाईफास्फेट, ट्राईफास्फेट और पॉलीफास्फेट उर्वरक होते हैं और इनके स्रोत हड्डी का चूरा, बेसिक स्लैग और चूर्णित राख फास्फेट होता है। तो फास्फेटी उर्वरकों में हड्डी का चूरा, बेसिक स्लैग और चूर्णित राख फास्फेट ये प्रमुख फास्फेटी उर्वरक हैं। दोस्तों फास्फेटी उर्वरक जो होते हैं उनमें जो उनसे फास्फेट प्राप्त होता है, देखिए सुपर फास्फेट से 16 से सैंतालीस प्रतिशत फास्फेट, एमोफास से 48 प्रतिशत, बेसिक फ्लैग से बेसिक स्लैग से दोस्तों 15 से 25 प्रतिशत, हड्डी का चूरा से 20 से 35 प्रतिशत, राख फास्फेट से 25 से 30 प्रतिशत, कैल्शियम फास्फेट जो मोनो कैल्शियम फास्फेट है उस पे उसमें 50 प्रतिशत और मेटा फास्फेट से लगभग चौंसठ प्रतिशत फास्फेट प्राप्त होता है। और तीसरे मुख्य जो उर्वरक हैं वो है पोटेशियम उर्वरक। दोस्तों कैनिट और म्यूरिएट ऑफ पोटास जो है ये मुख्य पोटेशियम उर्वरक होते हैं और इन उर्वरकों की आवश्यकता पौधों को कम पड़ती है। प्यूरिएट ऑफ पोटास क्या है? तो ये कैल पोटेशियम क्लोराइड का व्यापारिक नाम प्यूरिएट ऑफ पोटास होता है। दोस्तों हम विभिन्न पोटेशियम उर्वरकों में पोटास की प्रतिशतता देखें तो पोटेशियम क्लोराइड में 48 से 60 प्रतिशत पोटास, पोटेशियम सल्फेट में 48 से 50 प्रतिशत, कैनिट में 12 से 16 प्रतिशत, पोटेशियम नाइट्रेट में 44 प्रतिशत, लकड़ी की राख में 3 से 7 प्रतिशत और तंबाकू के डंठल में पोटास की मात्रा 4 से 9 प्रतिशत होती है। तो ये था प्रमुख नाइट्रोजनी पोटेशियम और फास्फेट उर्वरक और विभिन्न उर्वरकों में इन तत्वों के पाए जाने वाली मात्रा को बारे में आपने देखा। अब आइए रसायन विज्ञान के विविध परीक्षोपयोगी तथ्यों के बारे में देख लेते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ प्रमुख दिवस और तिथियां जो विज्ञान के रूप में या वैज्ञानिक दिवसों के रूप में मनाए जाते हैं। देखिए कुष्ठ निवारण दिवस प्रतिवर्ष 31 जनवरी को मनाया जाता है। विश्व वन जीवस वन दिवस 21 मार्च को, जैव विविधता दिवस आप जानते हैं 22 मई को, पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल को मनाया जाता है। दोस्तों विश्व जल दिवस, तो देखिए विश्व जल दिवस जो है ये 22 मार्च को मनाया जाता है। विश्व मधुमेह दिवस या डायबिटीज डे 14 नवंबर को, 14 नवंबर को अपने यहाँ बाल दिवस भी मनाया जाता है। विश्व अल्पसंख्यक दिवस 18 नवंबर को, विश्व पशु दिवस 3 अक्टूबर को, विश्व तपेदिक या टीबी दिवस 24 मार्च को, अंतर्राष्ट्रीय ओजोन दिवस 16 सितंबर को प्रतिवर्ष मनाया जाता है।
और खाद्य दिवस वर्ल्ड फूड डे 16 अक्टूबर को और विश्व तपेदिक दिवस 24 मार्च को मनाया जाता है। तो ये विविध प्रश्नों में प्रमुख तिथि और दिवस थे। आगे अब आ जाइए, देख लेते हैं प्रमुख स्थल और उनसे संबद्ध संस्थान। शिमला, तो दोस्तों केंद्रीय आलू शोध संस्थान शिमला में है। नागपुर में केंद्रीय एगमार्क प्रयोगशाला है। हैदराबाद पहला डायनोसोरियम है। और लखनऊ में दोस्तों नेशनल बोटेनिकल रिसर्च सेंटर है। कलकत्ता में देश का पहला दंत चिकित्सा महाविद्यालय खोला गया था। अगला प्रश्न, स्थल और उनसे संबद्ध संस्थानों को और भी विस्तार में देखते हैं। देखिए, देहरादून में भारतीय सर्वेक्षण विभाग और राष्ट्रीय दृष्टिहीन संस्थान है। कानपुर में Indian Institute of Sugar Technology और इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ पल्सेज यानी दलहन अनुसंधान संस्थान और चीनी अनुसंधान संस्थान कानपुर में है। भोपाल में उच्च रक्षण पशु रोग प्रयोग प्रयोगशाला यानी high security animal disease laboratory ये भोपाल में है। प्रयागराज में Motilal Nehru national technology of Indian institute है, जिसको शॉर्ट में एम एन I T कहा जाता है। हैदराबाद में राष्ट्रीय मानसिक विकलांग संस्थान है और आगरा में सेंट्रल लेप्रोसी इंस्टीट्यूट है। लखनऊ में दोस्तों सेंट्रल ड्रग ड्रग इंस्टीट्यूट है और रोम में एफ ए ओ यानी फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन है। इसके अलावा देखिए देहरादून में आपका Indian Institute of Remote Sensing I I R S, तो ये Indian Institute of Remote Sensing और राष्ट्रीय दृष्टिहीन संस्थान ये दोनों देहरादून में है। कटक में केंद्रीय चावल शोध संस्थान जो कि उड़ीसा में है। अहमदाबाद में स्पेस एप्लीकेशन सेंटर है। पुणे में या दिल्ली में हमारे इंटर यूनिवर्सिटी एक्सिलरेटर सेंटर है। पुणे में दोस्तों देखिए inter university centre for astronomy and astrophysics ये पुणे में है। हैदराबाद में नेशनल रिमोट सेंसिंग एजेंसी है। बंगलुरु में इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन यानी इसरो का मुख्यालय बंगलुरु में स्थित है। तिरुवनंतपुरम में V S S C Vikram Sarabhai space research centre है और हासन जो कर्नाटक में है, इसरो की मास्टर कंट्रोल सुविधा हासन में है। और दोस्तों श्री हरिकोटा यहाँ पर सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र स्थित है। आगे आइए प्रमुख स्थल और उनकी विशेषताओं के बारे में जानते हैं। दोस्तों वाराणसी तो यहाँ पर केंद्रीय उच्च तिब्बतन अध्ययन संस्थान है। मुंबई में इंदिरा गांधी विकास अनुसंधान संस्थान, बंगलुरु में राष्ट्रीय मनोस्वास्थ्य एवं तंत्रिका विज्ञान संस्थान, हैदराबाद में केंद्रीय अंग्रेजी तथा विदेशी भाषा संस्थान है।
बंगलुरु में Indian Institute of Naturopathy and Yogic Centre है। लखनऊ में केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान, कोलकाता में साइंस सिटी, हैदराबाद में हाईटेक सिटी और हैदराबाद में राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान और राष्ट्रीय पोषण संस्थान, ये दोनों स्थित हैं। अब आइए देख लेते हैं कोयले के विभिन्न प्रकार और उनमें कार्बन की प्रतिशतता या मात्रा के आधार पर उनकी गुणवत्ता। दोस्तों देखिए, एंथ्रेसाइट जो कोयला है, एंथ्रासाइट, ये सर्वोत्कृष्ट कोयला होता है और इसमें कार्बन की सर्वाधिक मात्रा पाई जाती है। लिग्नाइट ये निकृष्ट कोयला होता है। ग्रेफाइट भारी मशीनों के लिए स्नेहक या लुब्रिकेंट का काम करता है। ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को शुष्क बर्फ कहा जाता है। भारी जल क्या है दोस्तों? ड्यूटीरियम ऑक्साइड भारी जल होता है और परमाणु संयंत्रों में मंदक और शीतलक के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। एच सी उरे, इन्होंने भारी जल की खोज की थी। दोस्तों पानी का शुद्धतम रूप कौन सा है? तो ये वर्षा का जल होता है। और निर्लवीकरण, निर्लवणीकरण किसे कहा जाता है? तो अशुद्ध जल से शुद्ध जल प्राप्त करना निर्लवणीकरण होता है। क्लोरीन ये पानी को शुद्ध करने के लिए प्रयोग किया जाने वाला पदार्थ है। उत्क्रम परासरण जिसको आरओ रिवर्स आस्मोसिस कहते हैं, ये समुद्री जल को शुद्ध करने में सहायक होता है। फिटकिरी दोस्तों, फिटकिरी स्कंदन की प्रक्रिया द्वारा पानी को स्वच्छ करता है। पानी को शुद्ध करना निर्लवणीकरण, उत्क्रम परासरण और क्लोरीन और फिटकिरी ये पानी को शुद्ध करने के तरीके हैं। दोस्तों गोताखोर जो है ऑक्सीजन सिलेंडर में कौन-कौन सी गैसें ले जाते हैं? तो ये हीलियम और ऑक्सीजन का मिश्रण होता है। अमोनिया ये जल में आसानी से घुलनशील है। नाइट्रस ऑक्साइड हास्य गैस या निश्चेतक यानी एनेस्थेटिक गैस मानी जाती है। जीनान को स्ट्रेंजर गैस भी कहा जाता है। हीलियम ये वायुयान के टायरों में भरी जाती है। हीलियम दोस्तों गुब्बारे में भी हीलियम का प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा अमोनिया दोस्तों ये अश्रु गैस, लुईस क्षार और जल में आसानी से घुलनशील है। ब्रोमीन पीड़ाहारी के रूप में दिया जाता है। नीला थोथा कॉपर सल्फेट होता है और कास्टिक सोडा NaOH यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड को कहा जाता है। वॉशिंग सोडा सोडियम कार्बोनेट यानी N A two C O three है। एप्सम लवण मैग्नीशियम सल्फेट को कहते हैं। Baking salt N A H C O three यानी सोडियम बाइकार्बोनेट को कहा जाता है। ब्लीचिंग पाउडर कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड को कहते हैं। दोस्तों सिल्वर ब्रोमाइड, तो ये फोटोग्राफी प्लेट में सिल्वर ब्रोमाइड का प्रयोग किया जाता है। मस्टर्ड गैस दोस्तों ये रासायनिक आयुध है। और मीथेन क्या है? ये छापे खाने की स्याही में जो है बनाने में मीथेन का प्रयोग किया जाता है। इथेफान ये कच्चे फलों को पकाने में प्रयोग किया जाता है और ऑक्सीजन और एसिटिलीन का मिश्रण गैस वेल्डिंग के लिए प्रयुक्त होता है। एथिल एल्कोहल ये शक्कर से, शक्कर के किण्वन से निर्मित होता है।
आइए देखते हैं आइसोप्रीन के बारे में। तो ये प्राकृतिक रबर का बहुलक होता है और पेट्रोलियम के भंजक आसवन से प्राप्त होता है। नायलॉन तो ये कृत्रिम बहुलक है दोस्तों। पॉलीथीन एथिलीन का बहुलक होता है और बुलेट प्रूफ जैकेट जो है इसमें पॉलीकार्बोनेट और थर्मोप्लास्टिक का प्रयोग किया जाता है। लैक्टिक एसिड, देखिए लैक्टिक एसिड दोस्तों ये मांसपेशियों में थकान का अनुभव लैक्टिक एसिड से होता है और ये दूध में पाया जाता है। एसिटिक एसिड सिरका में, साइट्रिक अम्ल नींबू में, ब्यूटेरिक अम्ल दुर्गंध युक्त मक्खन में और कार्बोनिल अम्ल जो है वो शीतल पेय और सोडा वाटर में मिलता है। मैलिक अम्ल में, मैलिक अम्ल सेब में होता है। टार्टेरिक अम्ल अंगूर बेकिंग पाउडर के निर्माण में प्रयोग किया जाता है और ऑक्जेलिक अम्ल का प्रयोग फोटोग्राफी, सोडियम थायोसल्फेट और सिल्वर ब्रोमाइड में किया जाता है। दोस्तों मीथेन और वायु के मिश्रण से जो खाने होती हैं, कोयले की खाने, उसमें विस्फोट होता है। आरडीएक्स किसको कहा जाता है? Research and research development explosive, cyclonite, hexogen या टी फोर को आरडीएक्स कहा जाता है। ये प्रमुख विस्फोटक है। ऑक्टेन संख्या क्या है? तो ऑक्टेन संख्या पेट्रोल के गुणवत्ता की माप होती है। किण्वन, बायोगैस संयंत्र में किण्वन की प्रक्रिया होती है जिससे बायोगैस जो है उत्पन्न होता है। ब्यूटेन, तो ये एलपीजी यानी द्रव द्रवीकृत पेट्रोलियम गैस का मुख्य जो अवयव या घटक है ब्यूटेन होता है। मरकप्टेन क्या है? तो दोस्तों एलपीजी जो है उसकी दुर्गंध या उसके लीकेज का पता लगाने के लिए मिथाइल मरकप्टेन मिलाया जाता है ताकि उसके लीकेज का पता लगाया जा सके। कोल गैस क्या है? तो देखिए मीथेन, कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन का मिश्रण कोल गैस कहलाता है। वाटर गैस, कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन, इसको वाटर गैस कहते हैं। सीएनजी, तो ये कंप्रेस्ड नेचुरल गैस जो है ये मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड का मिश्रण होता है। गैसोहाल, दोस्तों एथिल एल्कोहल और पेट्रोल को मिक्स करने पर गैसोहाल निर्मित होता है। लेड टेट्रा एथिल क्या है? तो ये कार के इंजन की एंटी नॉकिंग में लेड टेट्रा एथिल का प्रयोग किया जाता है। एथिलीन ग्लाइकॉल ये ऑटोमोबाइल इंजनों में एंटी फ्रीज एजेंट के रूप में मिलाया जाता है। फ्रेयान ये घरेलू प्रशीतकों में प्रयुक्त होता है। एनिमल चारकोल ये कच्ची चीनी को रंगविहीन करने के लिए एनिमल चारकोल का प्रयोग किया जाता है। एस्पिरिन दोस्तों एंटीपायरेटिक है। पोटेशियम ब्रोमाइड ये शांतिकारक औषधि है। एल्यूमिनियम फास्फाइड कीटनाशक है और देखिए वनस्पति तेल साबुन बनाने में प्रयोग किया जाता है। अपमार्जक या डिटर्जेंट ये शोधन अभिकर्ता होते हैं। और नाइट्रोजन, देखिए नाइट्रोजन गेहूं की उचित हरितिमा और उचित विकास के लिए प्रमुख पोषक तत्व है।
अमोनियम सल्फेट मृदा में सर्वाधिक अम्ल छोड़ता है। एमाइड ये यूरिया में नाइट्रोजन का रूप है। यूरिया में जो है नाइट्रोजन एमाइड के रूप में मिलती है। कार्बन डाइऑक्साइड, दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग यूरिया उर्वरक के उत्पादन में प्रयोग किया जाता है। एलिथ्रिन क्या है? तो ये मच्छर, मच्छर के लिए, मच्छर से बचाव के लिए एलिथ्रिन रसायन है जो पायरेथ्रम से प्राप्त होता है। पोटेशियम साइनाइड ये चूहे मारने का जहर है। जिंक फास्फाइड ये रोडेंटिसाइड या कृंतकों के जो है मारने के लिए जिंक फास्फाइड के जहर का प्रयोग किया जाता है। और देखिए एल्यूमिनियम फास्फाइड क्या है? तो दोस्तों एल्यूमिनियम फास्फाइड जो है वो कीटनाशक के रूप में प्रयोग किया जाता है। और क्रुक्स कांच क्या है? तो पराबैंगनी किरणों के अवशोषण की क्षमता क्रुक्स कांच में होती है। जिंक ऑक्साइड को यशद पुष्प या पारे का फूल भी कहा जाता है। तो याद रखिएगा जिंक ऑक्साइड यशद पुष्प कहलाता है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। GS दृष्टि सामान्य विज्ञान के अंतर्गत हमने रसायन विज्ञान के संपूर्ण रसायन विज्ञान को आठ भागों में कवर किया है। इस तरह से फिजिक्स और रसायन विज्ञान हमने कवर कर लिया है। अब आगे हम GS दृष्टि जीव विज्ञान को देखेंगे। चूँकि जीव विज्ञान सामान्य अध्ययन के अंतर्गत सर्वाधिक महत्वपूर्ण पार्ट है, इसलिए आप जीव विज्ञान को बहुत अच्छे से तैयार कर ली, तैयार करिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।